Good morning everyone, good morning guys. Okay, सबसे पहले हम लोग uh, मैं अपने बारे में बता दूं, this is CA Vishal Jain, faculty of CA final financial reporting paper. और अब हम लोग पहले दो तीन बात बहुत बेसिक सी बातें हैं वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद ही हम लोग अपने क्लासेस में आगे बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हमें डिस्कस करना है कि ये जो CA Final FR हमें पढ़ना है उसका सिलेबस क्या है। Point number one, what's the syllabus. Point number two, मेरा आपसे क्या एक्सपेक्टेशन होगा और आपका मेरे से क्या एक्सपेक्टेशन होगा। We will first of all clear the expectation gap. हमारे दोनों के बीच में जो एक्सपेक्टेशन गैप होगा वो वाला क्लियर कर लेंगे कि मैं आपको ये चीज़ प्रोवाइड करने वाला हूँ, आप मेरे से ये एक्सपेक्ट कर सकते हो और मैं आपसे ये एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। थर्ड चीज़ मैं जो आपसे डिस्कस करने वाला हूँ कि आपका क्वेरीज कैसे होगा, आगे हमारा क्लासेस कंडक्ट कैसे होगा, शेड्यूल क्या होगा, वो सब चीज़, और क्या क्या रिसोर्सेज आपको चाहिए होगा और क्या मॉक टेस्ट का शेड्यूल होगा, सब चीज़ मैं आपको डिस्कस कर देता हूँ पहले, उसके बाद फिर मैं आपको पढ़ाना चालू करूंगा। सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हम लोग CA Final FR के लिए मिले हैं यहाँ पे, तो why not understand the syllabus of CA final FR के सिलेबस क्या है CA Final FR का, सबसे पहले तो वही समझ लो। तो एक बात समझो कि CA Final FR में ना चार चीजें होती है। एक तो इंड एएस कवर होगा डेफिनेटली, कुछ कुछ इंड एएस वर्सेस एएस के डिफरेंसेस कवर होंगे, third analysis of financial statements cover होंगे, और चौथा है शेड्यूल थ्री कवर होता है। तो ये चार चीज आपके CA Final FR में सिलेबस में है। तो मैं आपको क्या करता हूँ, पहले ये चार के बारे में डिटेल बैकग्राउंड बता देता हूँ, what exactly is this, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। नाउ तो इंड एएस जो होता है ना, वो टोटल इंड एएस जो इशू में है इंडिया में वो थर्टी नाइन है। लेकिन क्या हमें थर्टी नाइन के थर्टी नाइन इंड एएस सारे पढ़ने हैं सिलेबस में? नहीं। तो हमें थर्टी फाइव इंड एएस हमारे सिलेबस में है, चार इंड एएस ऐसे हैं जो हमारे सिलेबस में नहीं है, उनका नाम है Ind AS one zero four insurance contracts का है, और ये हट भी जाएगा, इशू से भी हट जाएगा, ये इंड एएस वन वन सेवन आ जाएगा इसके बदले। फिर इंड एएस वन जीरो सिक्स है, इंड एएस वन वन फोर है और इंड एएस ट्वेंटी नाइन है। तो ये चार इंड एएस हमें नहीं पढ़ना है, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, ये चार इंड एएस हमें नहीं पढ़ना है, तो बी हैप्पी अबाउट that ना। अब थर्टी फाइव इंड एएस हमें पढ़ना है। अब जो थर्टी फाइव इंड एएस में पढ़ना भी है ना, गाइस ऑडियो वीडियो सबका क्लियर है ना? एक बार कंफर्म कर दो मेरे को, ऑडियो वीडियो सबका क्लियर है ना? वंडरफुल। कहीं पे कुछ भी समझ में ना आए तुरंत क्वेरी डालो, हेजिटेट मत करो, there is no one judging you here, ठीक है। एकदम बिंदास क्वेरी डालो कहीं पे जो भी समझ में ना आए, ठीक है ना। तो इंड एएस हमारे जो सिलेबस में है वो है थर्टी फाइव इंड एएस। अब ये थर्टी फाइव इंड एएस में ना ट्वेल्व इंड एएस ऐसे हैं जो मेजर इंड एएस है, जिससे एग्जाम में ना अराउंड सिक्सटी परसेंट का क्वेश्चन आ जाता है।
और जो 23 इंड एएस जो बच जाते हैं उससे रिमेनिंग 40% क्वेश्चन आता है। मैं इन 12 इंड एएस को सेग्रीगेट क्यों कर रहा हूं, सेपरेट क्यों कर रहा हूं, द रीजन बीइंग कि मैंने ये एज पर पास्ट ट्रेंड्स अगर आप देखोगे ना, पास्ट ट्रेंड्स, ठीक है, जब देखोगे ना तो आपको मिलेगा कि ये इन पांच स्टैंडर्ड से ना हर बार क्वेश्चन आए हुए हैं, हर बार। One being leases Ind AS 116, revenue Ind AS 115। Revenue से तो ऐसा भी हुआ है कभी कभी 16 मार्क्स का क्वेश्चन आ गया है, पूरा एक सेट ऑफ क्वेश्चन रेवेन्यू से ही है, ऐसा भी हुआ हुआ है। फिर financial instruments covers 3 standards, Ind AS 32, 107, 109। फिर बिजनेस कॉम्बिनेशन एंड कंसोलिडेशन 6 स्टैंडर्ड आते हैं इसमें, 103, 110, 111, 27, 28 और 112, plus share based payments Ind AS 102। तो ये सारे मिला के बन जाते हैं आपके ट्वेंटी, ट्वेल्व इंड एएस। और इस 12 इंड एएस से अराउंड 60% का कवरेज होता है आपके एग्जाम में on an average if you see the past trends. If you see the past trends तो ये आपका कवरेज होता है। अब आपको पेपर पैटर्न आपको मालूम होगा क्या है, बताओ, आपको पेपर पैटर्न मालूम है ना? अब CA FINAL FR का नया पेपर पैटर्न क्या है, 30-70, राइट? 30% आपका एमसीक्यू होगा और 70% आपका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे। तो हम लोग सब चीज क्लास में डिस्कस करने वाले हैं, you need not worry at all about that. Point number 2, difference between Ind AS और एएस। तो अब क्या हमें सारे इंड एएस और एएस के डिफरेंसेस पढ़ने हैं? नहीं, हमें सिर्फ इन तीन इंड एएस के पढ़ने हैं, इनकम टैक्सेस, लीजेस और रेवेन्यू। इनकम टैक्सेस, लीजेस और रेवेन्यू, इन तीनों इंड एएस का हमें Ind AS versus accounting standards पढ़ना होगा कि इनमें क्या डिफरेंसेस है मेजरली, तो वो भी हम लोग पढ़ लेंगे क्लास में। अब आता है दूसरा चीज, एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। अब ये एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, एक बात समझो बच्चों कि एनालिसिस में ना आपको कुछ अलग से नहीं पढ़ना है। आपने अगर इंड एएस अच्छे से पढ़ लिया तो एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपका अपने आप कवर हो गया। बस इसमें आप देखोगे जब मैं आपको एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ाऊंगा तो आप ये चीज रियलाइज करोगे मैं आपको बस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा रहा हूं। तो सर है क्या एनालिसिस में? देखो इंड एएस जब हम लोग पढ़ेंगे ना, जैसे लेट सपोज हम लोग आज पढ़ रहे हैं प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, तो हम लोग सिर्फ इंड एएस 16 का ही क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे। लेकिन जब आप एनालिसिस ऑफ एफएस पढ़ोगे, इसमें क्या होगा, दो तीन स्टैंडर्ड्स मिल के क्वेश्चंस आ रहे होंगे, तो एक कॉम्प्रिहेंसिव लेवल के क्वेश्चंस बन जाते हैं। दैट्स व्हाट इट इज। आपको सेपरेटली एनालिसिस के लिए कुछ पढ़ना नहीं है, बट आपका जो नॉलेज होगा ऑलरेडी स्टैंडर्ड्स का, उसके बेसिस पे ही आपको इसका क्वेश्चंस का आंसर करना होगा, ठीक है। फिर आता है आपका शेड्यूल 3, जिसका फॉर्मेट हम लोग पढ़ेंगे। शेड्यूल 3, शेड्यूल 3 से कभी-कभी डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आ जाते हैं कि आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट दे दिया है, बोला इसमें से क्या गलती है ढूंढ के निकालो, तो आपको पूरा नॉलेज होगा अगर शेड्यूल 3 का तो ही आप वो कर पाओगे। तो हम लोग शेड्यूल 3 भी पढ़ेंगे।
लेकिन अभी हम लोग जो स्टार्ट करेंगे अपना आज का क्लास जो स्टार्ट करेंगे वो हम लोग स्टार्ट करेंगे एक बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल, बहुत ही अच्छा स्टैंडर्ड से, that is property plant and equipment. But before going to that, before going to that मैंने आपको अभी बताया पहले कि CA FINAL FR का आपका सिलेबस क्या है और पेपर पैटर्न क्या है, बहुत ही ब्रीफ में आपको मैंने बताया। उसके बाद आता है एक्सपेक्टेशंस गैप। जैसे मैंने आपको बताया कि आप मेरे से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो इस क्लासेस में और मैं आपसे क्या एक्सपेक्ट करूंगा इस क्लासेस में। सबसे पहले आपके बारे में बात कर लेते हैं कि आपका क्या एक्सपेक्टेशन होना चाहिए। डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट कंसेप्चुअल क्लैरिटी दूंगा आपको, क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस करेंगे, क्वेरी सपोर्ट रहेगा आपको, जो भी क्वेरीज होगा आप मेरे से लाइव क्लास में पूछ सकते हो, आपका एक ग्रुप बनाया हुआ है, आप उस ग्रुप में भी क्वेरी पूछ सकते हो मेरे से, ठीक है। बट हाँ, अगर आपको लगता है ऐसा कुछ क्वेरी है जो चैट पे डिस्कस नहीं किया जा सकता है, कॉल पे डिस्कस करना है, तो डेफिनेटली हम लोग कॉल पे भी डिस्कस कर सकते हैं, उस पर कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर वीकली मॉक टेस्ट होगा, हर वीक हमारा मॉक टेस्ट होगा। डेफिनेटली ये वाला जो वीक होगा उसमें नहीं लूंगा, नेक्स्ट वीक से हम लोग मॉक टेस्ट भी स्टार्ट करेंगे और हर संडे हमारा मॉक टेस्ट होने वाला है। हमने जितना भी पढ़ा होगा उस लेवल पे हम लोग मॉक टेस्ट लेंगे। बट यहाँ पे मैं अपना एक्सपेक्टेशन गैप भी आपको एक चीज क्लियर कर दूंगा, क्योंकि मैं आपसे वीकली मॉक टेस्ट ले रहा हूँ तो मेरे को आपसे ये एक्सपेक्टेशन भी होगा कि आप वीकली मॉक टेस्ट दोगे, आपको ये देना ही पड़ेगा, आपको हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस चाहिए मुझसे, मेरे को आपसे, ठीक है। फिर आपको मैं एलडीआर क्वेश्चंस जो लास्ट डे रिवीजन के क्वेश्चंस होते हैं वो आपको आइडेंटिफाई करके दे दूंगा और डेफिनेटली रिवीजन्स में भी सपोर्ट करूंगा। So basically I will tell you very honestly कि आपका जब तक सीए क्लियर नहीं होता है, आपका जब तक एफआर क्लियर नहीं होता है, I will be there with you guys, that's a promise. So ये तो हो गया आपका एक्सपेक्टेशन जो आप मेरे से रख सकते हो। Now coming to second point, मैं आपसे क्या एक्सपेक्टेशन रखूंगा? Definitely expectation is always two sided, right? ऐसा थोड़ी होगा सिर्फ आपको एक्सपेक्टेशन होगा मेरे से और मेरे को आपसे एक्सपेक्टेशन नहीं होगा, ऐसा तो होगा नहीं। तो मुझे भी आपसे कुछ एक्सपेक्टेशन है इस क्लासेस में। अगर पॉसिबल है तो ठीक है, अगर पॉसिबल है तो लाइव ज्वाइन करना, नहीं पॉसिबल है तो रिकॉर्डेड देखना, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। लेकिन अगर रिकॉर्डेड देख रहे हो तो प्लीज टाइमली देखना, विथ डिसिप्लिन देख लेना। Is that clear everyone? दूसरा, आप अगर लाइव क्लास में आए हो तो बी इंटरैक्टिव। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ मैं लेक्चर दे रहा हूं आप सुन रहे हो, नहीं, वो नहीं चाहिए मुझे। इंटरैक्टिव बनाओ, जितना क्वेश्चन पूछना है उतना क्वेश्चन पूछो, नो इश्यूज इन दैट। जो भी मैं असाइनमेंट्स दूंगा आपको, डेफिनेटली हर दिन कुछ ना कुछ असाइनमेंट्स दिया जाएगा आपको। जो भी मैं आपको असाइनमेंट्स दूंगा आपको वो सॉल्व करके आना होगा, आपको वो रिवाइज करके आना पड़ेगा। जो भी मैं क्लास में पढ़ा रहा हूं, नेक्स्ट डे क्लास में आने के पहले उसको रिवाइज करके आना है। आपको मेरे से आगे नहीं चलना है, आपको मेरे से पीछे नहीं चलना है, आपको मेरे साथ साथ चलना है।
ऐसा नहीं होना चाहिए कि सर ने यहाँ पे क्लासेस पढ़ा दिया है, आपने देखा ही नहीं, आपने रिवाइज किया ही नहीं, वो पूरा बैकलॉग होते जा रहा है। देखो आपका एग्जाम मैं अज्यूम कर रहा हूँ नवंबर 24 में है, ये बात आपका मैं अज्यूम कर रहा हूँ। अगर आपका एग्जाम नवंबर 24 में है तो डेफिनेटली आपके पास टाइम कम है। अगर आपके पास टाइम कम है तो ये मत सोचना कि आप लोग पहले पहले पूरा क्लास कर लोगे फिर बाद में रिवाइज करोगे, नहीं, आपको क्लास के साथ साथ अपना सिलेबस फटाफट खत्म करना है। एंड दैट्स द रीजन मैंने इस बैच को स्ट्रक्चर ही ऐसे किया है कि हम लोग साथ साथ में मॉक टेस्ट देते जाएंगे तो हमारा बैच जो कंप्लीट होगा आपका एफआर भी साथ में कंप्लीट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मेरा बैच कंप्लीट होगा उसके बाद आप रिवीजन चालू करोगे, नहीं, वो चीज नहीं चलेगा। आपको मेरा बैच कंप्लीट होगा, आपका एफआर भी उस दिन कंप्लीट होना चाहिए with sufficient revisions, with sufficient revision. अगर आप 10 मॉक टेस्ट जो मैं आपको बोल रहा हूं ना, जो मॉक टेस्ट मैं आपको बोल रहा हूं ना, वीकली मॉक टेस्ट, अगर आप वो दोगे ना, गारंटीड आपका बैच के साथ एफआर भी खत्म हो जाएगा। नाउ असाइनमेंट्स आप दो, आप मेरे से जो भी दूंगा आप सॉल्व करके आओगे, रिवाइज करके आओगे। क्वेरीज पूछोगे मेरे से क्लासेस में, ग्रुप में, पर्सनली, जैसे आपको सुविधा हो वैसे पूछना, लेकिन पूछना। हाँ, प्रेफरेबली हमेशा मैं ये बोलता हूं कि क्वेरीज अगर आपको कुछ भी हो ना तो क्वेरीज आप ग्रुप में पूछो। क्यों? द रीजन बीइंग, अगर आप क्वेरीज ग्रुप में पूछोगे ना तो अदर्स को भी ये क्वेरीज दिखेगा, तो अगर किसी और का भी ये क्वेरी होगा तो वो साथ साथ रिजॉल्व होगा। सो क्वेरीज अगर आपको होती है तो प्रेफरेबली आप ग्रुप में पूछो ताकि उस ग्रुप, उस क्वेरी से सबको बेनिफिट मिले। और आपको 100% मॉक टेस्ट में अपीयर करना है, आपकी जैसी भी तैयारी हो। ये मत सोचना सर मेरी तो तैयारी नहीं है, मैंने तो रिवाइज ही नहीं किया, मैं कैसे मॉक टेस्ट में बैठूं। अगर किसी टेस्ट में आप तैयारी नहीं भी कर पाए तब भी आपको मॉक टेस्ट में बैठना है। क्यों? क्योंकि आप मॉक टेस्ट में बैठोगे ना तो आपको पता चलेगा अच्छा मैं ये नया सीखा। आप कुछ डेफिनेटली एक चीज भी अगर नया सीख लिए ना उस मॉक टेस्ट से तो मेरा पर्पस अचीव हो गया। सो प्लीज आपको हर मॉक टेस्ट में बैठना जरूर है। Is that clear to everyone? Come on guys, tell me, बोलो यार। वेरी गुड। सिलेबस मैंने आपको बता दिया है। अब आ जाते हो कॉन्टैक्ट पे। जैसे मैंने अभी आपको बताया है कि आपका ग्रुप बना हुआ है, आपको ग्रुप ज्वाइन कर लेना है और उसी ग्रुप में मेरे सारे क्वेरीज डिस्कस करने हैं। मेरा फिर भी अगर आपको कुछ पर्सनली मेरे से डिस्कस करना हो तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मैंने आपको यहाँ पे दे दिया है, तो आप मेरे को यहाँ पे कर सकते हो। बट हाँ ठीक है, पिंग कर देना, व्हाट्सअप कर देना, डायरेक्ट कॉल मत करना unless and it is very urgent. अगर कुछ अर्जेंट हो तो कॉल भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा क्लासेस का शेड्यूल कैसा होगा? मंडे टू फ्राइडे मॉर्निंग, ये चीज देखना हल्का सा, आप यहाँ पे कंफ्यूज मत हो जाना। क्लासेस का जो शेड्यूल होने वाला है हमारा, मंडे टू फ्राइडे है ये आपका मॉर्निंग में, और सैटरडे को ये आपका इवनिंग में है।
और, अ, संडे को हमारा यहाँ पे है ये वाला क्लास, ठीक है। सो ये हमारा क्लासेस का शेड्यूल है। ये शेड्यूल सबको चलेगा, मुझे कंफर्म कर दो। क्लासेस के जस्ट पहले एक स्टूडेंट ने मुझे बोला कि सर सैटरडे को मॉर्निंग कर दो, बट मॉर्निंग में नहीं कर पाऊँगा सैटरडे को, क्योंकि सैटरडे मॉर्निंग ऑलरेडी मेरी एक क्लासेस शेड्यूल्ड है। सो सैटरडे मॉर्निंग नहीं हो पाएगी क्लासेस, सैटरडे इवनिंग ही ले पाऊँगा मैं क्लासेस। सैटरडे संडे दोनों मॉर्निंग में मेरी क्लासेस ऑलरेडी शेड्यूल्ड है, तो वो नहीं ले पाऊँगा। बट मुझे बताओ ये schedule apart from that is that okay to everyone? Timing okay है? सेवन ए एम रखूँ या सिक्स थर्टी ए एम रख दूँ? मैं तो सिक्स, सिक्स ए एम भी ले लूँ क्लास, बट, uh, अदर्स को चैलेंजेस हो जाते हैं। आप बताओ, मेरे, मेरे लिए प्रेफरेबल टाइम होगा सिक्स थर्टी। आप लोग ओके हो सिक्स थर्टी पे? I am okay with six A M also. आप लोग बताओ क्या चाहिए। चलो वोट कर लेते हैं, लाइव क्लास में आप लोग ही हो राइट? बताओ six thirty okay to everyone? Can you please vote everyone? Six thirty okay? तो क्या मैं इसको सिक्स थर्टी चेंज कर दूँ? रितेश आप बताओगे? Okay, Ritesh is not joined, ठीक है। ओके, तो इसको मैं सिक्स थर्टी ए मॉर्निंग कर रहा हूँ, ठीक है। सिक्स थर्टी ए एम मॉर्निंग कर रहा हूँ। टेन लिखा हूँ, ten is the last time, but हाँ मैं ट्राई करूँगा इसको नाइन थर्टी या नाइन फोर्टी तक रैप अप कर दूँगा क्लास को, ठीक है। नो, सैटरडे को इवनिंग में होगा seven P M to ten P M, Saturday को इवनिंग में होगा, ये बात ध्यान में रखना। और संडे को हम लोग कुछ भी नया नहीं पढ़ेंगे, संडे को हम लोग कुछ भी नया नहीं पढ़ेंगे। संडे को क्या होगा, आपका मॉक टेस्ट का इवैल्यूएशन सेशन होगा, प्लस हम लोग क्वेरीज लेंगे। तो एक वन आवर हम लोग रखेंगे मॉक टेस्ट के इवैल्यूएशन के लिए, वन आवर रखेंगे मॉक टेस्ट के इवैल्यूएशन के लिए, और वन टू टू आवर रखेंगे हम लोग एटलीस्ट क्वेरीज के लिए। तो हर सैटरडे हम, हर संडे हमारा क्वेरीज लिया जाएगा। तो संडे को हम लोग कुछ भी नया नहीं पढ़ेंगे। संडे will be है ना चिलिंग डे, संडे को हम लोग चिल करेंगे, कोई भी एक भी चैप-, एक भी टॉपिक नया नहीं पढ़ाऊँगा संडे को आपको। संडे को मैं सिर्फ क्वेरीज लूँगा आपका, आपने जो भी वीक में पढ़ा है सिर्फ क्वेरीज और मॉक टेस्ट का evaluation. Is that clear? Okay, come on tell me guys. Okay, आगे चलते हैं। और अब आता है मॉक टेस्ट का। तो मॉक टेस्ट जैसे मैंने आपको बताया, तो मॉक टेस्ट आपका एवरी वीक होगा, मॉक टेस्ट आपका एवरी वीक होगा along with the evaluation session. So आपको क्या होगा इस मॉक टेस्ट में, जो इवैल्यूएशन सेशन मैं लूँगा ना, उसमें चलो पहले बताता हूँ मॉक टेस्ट का शेड्यूल क्या होने वाला है। सो ये देखो, एक मैंने आ, एक प्राइमरी शेड्यूल बनाया है। डेफिनेटली अगर क्लासेस के अकॉर्डिंग इसमें कुछ चेंजेस आ सकते हैं, बट एक प्राइमरी शेड्यूल मैंने ऐसा ही बनाया है according to my schedule of classes, ठीक है। तो आ, मेरा क्लासेस I am presume, जैसा मेरा प्लान बनाया है, मिड ऑफ सितंबर तक हमारा क्लासेस खत्म हो जाएगा पूरा। तो ये हमारा इस तरह से टेस्ट का शेड्यूल चलेगा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये वीकली टेस्ट चल रहा है, ये वीकली टेस्ट चल रहा है। बैच खत्म होने के बाद भी मैंने आपको 7 से 8 दिन का समय दिया है कि आप पूरा रिवाइज कर लो, फिर मैं फुल सिलेबस का आपका टेस्ट ले लूंगा। तो ये टेस्ट को संडे को होगा, तो मैं संडे मॉर्निंग, हर संडे मॉर्निंग को आपको क्वेश्चन पेपर भेजूंगा। आप मॉर्निंग, मॉर्निंग मतलब 6 A M 7 A M तक आपको क्वेश्चन पेपर भेज दूंगा मैं। 7 ए एम से आफ्टरनून का 2 पी एम तक, 7 ए एम से आफ्टरनून का 2 पी एम तक आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है। और सॉल्व करने का टाइमिंग आपको सिर्फ 1 आवर ही दूंगा मैं, ठीक है। See it will be 1 hour test, उससे ज्यादा नहीं होगा। तो 7 ए एम से 2 पी एम संडे को आपको सिर्फ 1 घंटा निकाल के अपना टेस्ट पेपर को सॉल्व कर लेना है। और हम लोग फिर कब मिलेंगे? संडे को 2 पी एम मिलेंगे, उसी दिन, very same day, very same day 2 P M को मिलेंगे और अपना मॉक टेस्ट का इवैल्यूएशन ले लेंगे। अब जब इवैल्यूएशन लेंगे ना, तो हम लोग वहां पे डिस्कस करेंगे क्या आपने गलती किया, what went wrong. तो मैं आपको एक एक चीज डिस्कस करते जाऊंगा, एक एक चीज डिस्कस करते जाऊंगा पूरा क्वेश्चन। अब आप बताओगे सर मेरे से ये गलती हुई, मेरे से ये गलती हुई, तो आपने जो जो गलती किया मैं उसको यहाँ पे बताते जाऊंगा कि ये गलती हुआ, ये गलती हुआ, ये गलती हुआ, ये गलती हुआ, what went wrong, will discuss what went wrong, ठीक है। अब जो गलती हुआ उसको सुधारे कैसे, तो will discuss how to rectify that, and क्या प्रेजेंटेशन में अब इंप्रूव कर सकते हैं, क्या कॉन्सेप्चुअली इंप्रूव कर सकते हैं, will discuss each and every thing in the evaluation session, okay. Plus हम लोग बनाएंगे एक स्कोर बोर्ड, हम लोग बनाएंगे एक स्कोर बोर्ड। तो स्कोर बोर्ड में क्या होगा, सब बच्चों का नाम रहेगा, टेस्ट 1, टेस्ट 2, टेस्ट 3, टेस्ट 4, पूरा 1 2 रहेगा। तो you can see how well you are progressing, how well you are progressing. तो आपको ये दिखेगा कि आपने टेस्ट 1 में, अच्छा मेरा टेस्ट 1 में 60% आया था, टेस्ट 2 में मेरा 70% आया, टेस्ट 3 में मेरा 73% आया, टेस्ट 4 में मेरा 75% आया। सो आपका ग्रोथ आपको दिखना चाहिए। आपका 1% भी ग्रोथ होगा I am happy, but आपका डिमोशन नहीं होना चाहिए, ग्रोथ दिखना चाहिए आपको बस। Is that clear? अब जो ये मॉक टेस्ट है ना, ये चैप्टर वाइज मैंने एलोकेट कर दिया है। अब इस चैप्टर वाइज जो मॉक टेस्ट मैंने एलोकेट किया है ना बच्चों यहाँ पे, तो आप बोलोगे सर हम लोग चैप्टर वाइज आपने एलोकेट कर दिया तो हो सकता है पुराने चैप्टर्स में भूलते जाऊंगा। नहीं होने दूंगा मैं वो, क्योंकि मैंने क्या किया, जो पुराने चैप्टर्स है ना उनके भी एक एक टॉपिक्स इंक्लूड करते जा रहा हूं मैं यहाँ पे, पुराने चैप्टर्स का भी इंक्लूड करते जा रहा हूं यहाँ पे, ताकि आप कुछ भी ना भूलो, ताकि आप कुछ भी ना भूलो, राइट। तो ये सब चीज हमारा करके ये मॉक टेस्ट होगा। तो मैं आपको इतना अश्योरिटी दे सकता हूं डेफिनेटली कि अगर जो भी मैं आपको बता रहा हूं, जो भी मैं आपको बोल रहा हूं, अगर आप मेरी बातों को, मेरे पे भरोसा रख के सारी बातों को आप फॉलो करोगे तो एफआर की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी। बट हाँ, ये एक प्री कंडीशन है, एक प्री कंडीशन है कि आपको मेरी सारी बातों को मानना पड़ेगा। अगर आप वो करते हो तो एफआर का रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लेता हूं, आपका गारंटी देता हूं आपको इस चीज पे।
अब लास्ट पॉइंट, लास्ट पॉइंट, कुछ कुछ रिसोर्सेस आपको होने चाहिए। जब भी आप क्लास में आओ आपके पास ये रिसोर्सेस हमेशा आपके पास होने चाहिए। अब वो रिसोर्सेस क्या हैं? FR capsule, FR question bank. अगर आपको ये वाला प्रिंट अभी तक नहीं मिला है, हार्ड कॉपी नहीं मिला है, तो आपको एंड ऑफ दिस वीक तक मिल जाएगा, एंड ऑफ दिस वीक तक मिल जाएगा, ठीक है। मैं एफआर कैप्सूल का भी सॉफ्ट कॉपी आप लोग को भेज दूंगा ग्रुप में, ओके। एफआर कैप्सूल का सॉफ्ट कॉपी भी आपको ग्रुप में भेज दूंगा। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बैंक का भेजा है ना, तो आपको एफआर कैप्सूल का भी मैं आपको भेज दूंगा ग्रुप में, आप वो से वहां से यूज कर लेना उसको। तो एफआर कैप्सूल होना चाहिए आपके पास, एफआर का क्वेश्चन बैंक होना चाहिए, एक नोटबुक होना चाहिए जिसको आप, जिसमें आप सारे क्लास नोट्स लिखोगे, एक नोटबुक होना चाहिए जिसमें आप क्लास नोट्स लिखोगे। तीसरा, आपके पास एक कैलकुलेटर होना चाहिए। अब जब कैलकुलेटर होगा ना, इंश्योर कि आपके कैलकुलेटर में जीटी का फंक्शन हो। Now GT when I say it doesn't mean go to, it means GT means grand total. आपके कैलकुलेटर में चेक करो सबके कैलकुलेटर में ये जीटी का फंक्शन है या नहीं। चलो मैं आपको दिखाता हूं क्या होता है जीटी का फंक्शन। देखो आपको दिख रहा है क्या ये जीटी? कहां गया जीटी? देखो तो ये रहा जीटी, ये रहा जीटी, देखो ये है जीटी, आपको दिख रहा है ये जीटी। तो इंश्योर कि आपके कैलकुलेटर में जीटी का फंक्शन हो। आपको रखना होगा एक रेड पेन और एक black pen. Sir red pen क्यों चाहिए? क्योंकि ना मैं क्लासेस में ना बहुत बार आपको ये बोलूंगा, बहुत बार बोलूंगा कि ये क्वेश्चन रहा, आप इसको सॉल्व करो, मैं आपको फाइव मिनट्स का टाइम दे रहा हूं, आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। तो अब उसमें क्या होगा, आपको आप उस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, आप उस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे वहां पे, उसके बाद जब मैं डिस्कस करूंगा ना तो हो सकता है आपका क्वेश्चन पूरा सही रहा, तो सही रहा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपका क्वेश्चन गलत रहा तो आपको रेड पेन से वहां पे ये हाईलाइट करना है कि आपने गलती कहां पे किया। जब ये आप ये हाईलाइट करोगे ना कि आपने गलती कहां पे किया, तो आपके माइंड में ये बुकमार्क बन जाएगा कि अच्छा मेरी यहां पे गलती हुई थी, आप दूसरी बार वो गलती को रिपीट नहीं करोगे। सो, इसलिए I am asking you to have a black pen and a red pen. Copy में होली नहीं खेलना है हमें, बट सिर्फ दो कलर का पेन, या तो ब्लू रेड या ब्लैक रेड, जो भी आपको ठीक लगे, लेकिन एक रेड पेन आपको रखना है, ठीक है। और पूरा कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ाई करना है कि या तो ब्लू रेड या ब्लैक रेड। प्लस आपको एक सेपरेट नोटबुक बनाना है, आपको एक सेपरेट नोटबुक बनाना है। उस सेपरेट नोटबुक में आप क्या करोगे, समझना बात को मेरी, उस सेपरेट नोटबुक में आपको क्या करना है, यहाँ पे उस सेपरेट नोटबुक में आप अपना जो भी मिस्टेक्स कर रहे हो, जो भी मिस्टेक कर रहे हो अपने एफआर के प्रिपरेशन में, जो भी मिस्टेक कर रहे हो, उस मिस्टेक्स को, चाहे वो कितना ही छोटा से छोटा या सिली से सिली मिस्टेक क्यों ना हो, उस मिस्टेक को आपको उस कॉपी में लिखते जाना है। प्लस आपको जैसे आपने मंडे टू सैटरडे पढ़ाई किया, अगर आप रिकॉर्डेड क्लास देख रहे हो या फिर आपको अपना सेल्फ स्टडी कर रहे हो, आपको कुछ भी क्वेरीज आया, आपको कुछ भी क्वेरीज आया और वो क्वेरीज अगर आपने से मेरे से पूछ लिया, मैंने रिजॉल्व कर दिया, ओके। लेकिन अगर मैंने ये बोल दिया कि क्वेरीज को आप पार्क करके रखो, हम लोग लाइव क्लास में संडे को डिस्कस करेंगे क्वेरीज को, तो उस क्वेरीज को लिख के रखो। ये नहीं कि क्वेरीज को लिखा नहीं, फिर आप बोलो, मैं क्लास में पूछा कि अरे वृंदा बताओ क्वेरी क्या था, तो वृंदा बोले कि सर मैं तो भूल गई। तो ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। Is that clear everyone?
तो क्वेरी को लिख के रखोगे आप लोग एक जगह, अगर पॉसिबल है आपके लिए, ठीक है, अगर पॉसिबल है आपके लिए तो प्रेफरेबली आप इसका एक्सेल फाइल मेंटेन कर लेना, chapter by chapter Excel file maintain कर लेना अगर आपके लिए पॉसिबल है तो। नहीं तो आप कॉपी मेंटेन कर लेना, जैसा आपको सुविधा हो, जैसा आपको सहूलियत हो, जैसा आपका कंफर्टेबल ईज हो, वैसे मेंटेन करना। बट मेंटेन करना मैंडेटरी है, मोड आप डिसाइड कर लो, चाहे आपको एक्सेल फाइल में करना है, वर्ड फाइल में करना है, कॉपी में करना है, जिसमें भी करना हो, ठीक है, लेकिन आपको ये मेंटेन करना जरूरी है। Is that clear to everyone? बताओ। अ, वृंदा, आप अपने मैसेजेस को ओपन टू एवरीवन कर दो, डायरेक्ट मैसेज मत करो, सबको मैसेज दिखना चाहिए सबका, ताकि अगर आप कुछ क्वेरी पूछो मेरे से दूसरे को भी देखे, अच्छा वृंदा का ये क्वेरी है। Okay, very good, very good. So ये है हमारा एक, अ, क्लासेस का ओरिएंटेशन। इसमें किसी को भी कोई चैलेंजेस यहाँ पे कुछ, अ, पॉइंट्स हैं जो आपको मेरे से पूछने हैं यहाँ पे, अगर कुछ है तो आप मेरे से पूछ लो। ये हमारा सिर्फ एफआर का मैंने ओरिएंटेशन डिस्कस किया कि हमारा क्लासेस का फ्लो कैसा चलेगा, आपको क्या एक्सपेक्टेशन होगा, मेरे को क्या एक्सपेक्टेशन होगा, सिलेबस क्या है, रिसोर्सेज क्या होना चाहिए, बस। इसमें अगर आपको कोई भी चैलेंजेस है, मेरे से कुछ भी पूछना है तो पूछ सकते हो, फिर मैं नहीं तो आगे बढ़ूंगा। डन, चलो आगे बढ़ता हूं। अब आते हैं basics of, uh, CA final FR। देखो यहां पे ना बेसिक्स में फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हमारा नाम है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग नाम है। अब ये फाइनेंशियल रिपोर्टिंग होता क्या है, एक बात समझो बच्चों, आप आए हो सीए फाउंडेशन, फिर आपने किया उसके बाद सीए इंटरमीडिएट, और फिर उसके बाद आप आए CA FINAL, राइट। अब फाउंडेशन लेवल पे ना आपको बेसिकली यहां पे हम लोग समझते हैं अकाउंटिंग पढ़ते हैं, यहां पे हम लोग इस अकाउंटिंग का एडवांस्ड वर्जन पढ़ते हैं। अब यहां पे हम लोग CA FINAL में आपसे अकाउंटिंग एक्सपेक्टेड नहीं है, आपसे एक्सपेक्टेड है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। अब क्वेश्चन आता है how is financial reporting different from accounting, how is financial reporting different from accounting. So understand, अगर आपने पढ़ा होगा तो फाइनेंशियल, अ, अकाउंटिंग में क्या स्टेजेस होते हैं बताओ तो। अकाउंटिंग में स्टेजेस क्या होते हैं? सबसे पहले होता है जर्नल एंट्री, उसके बाद होता है लेजर, उसके बाद होता है ट्रायल बैलेंस, उसके बाद होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का प्रिपरेशन, उसके बाद होता है कम्युनिकेशन टू स्टेक होल्डर्स। बोलो यही प्रोसेस होता है, यही प्रोसेस होता है अकाउंटिंग का। ये तो हमने बेसिक सीए फाउंडेशन में पढ़ा था ये चीज। हमारा जो अभी काम है ना, हमारा काम ये है कम्युनिकेशन टू स्टेक होल्डर्स। हमारा काम है communication to stakeholders. At FR level what we have to understand is our duty is communication to stakeholders. Definitely communicate करने के लिए हमें ये सब भी दिखाना पड़ेगा, लेकिन our primary objective at FR level is the communication, is the communication. Okay, so we will focus more from the point of view of disclosures, from the point of view of disclosures. ये एफआर का काम है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग का काम है। डेफिनेटली हम लोग जर्नल एंट्रीज भी पढ़ेंगे, लेजर भी पढ़ेंगे, ट्रायल बैलेंस भी पढ़ेंगे, एफएस का प्रिपरेशन भी पढ़ेंगे, बट हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हम लोग ये क्यों पढ़ रहे हैं, to communicate it to the stakeholders. So this is our primary objective. Now अब हम लोग बात करते हैं, जब भी बात करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या क्या चीज आता है बताओ तो। सबसे पहला आता है इसमें balance sheet, P and L, statement of changes in equity, cash flow statements और notes to accounts. I believe ये वाला बात तो आपको ऑलरेडी मालूम होगा कि हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ये सारे कंपोनेंट्स हैं, ये सारे कंपोनेंट्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं। अब क्या मैं आपको पूरा अभी balance sheet, P and L, statement of changes in equity, cash flow statements और नोट्स टू अकाउंट्स डिटेल में पढ़ाने वाला हूं अभी? जी नहीं, मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा आपको, लेकिन जब मैं शेड्यूल थ्री पढ़ाऊंगा तब पढ़ाऊंगा डिटेल में। लेकिन अभी मैं आपको बस एक ओवरव्यू देना चाहता हूं ताकि कुछ कुछ बेसिक टर्म्स, कुछ कुछ बेसिक पॉइंट्स मैं चाहता हूं कि आपको वो मालूम रहे, क्योंकि मैं आपको जो पढ़ाऊंगा ना तो वो टर्म्स हमारे क्लासेस में बार बार आएंगे। तो अगर आपको उन टर्म्स का मतलब नहीं मालूम होगा तो डेफिनेटली चैलेंजेस मुझे भी होंगी, आपको भी होगा चैलेंजेस। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि बस आप बेसिक टर्म्स का मतलब समझ जाओ। आप मुझसे ये मत बोलना कि सर आप मेरे को बैलेंस शीट पूरा अभी डेप्थ में पढ़ा दो। मैं आज आपको बैलेंस शीट डेप्थ में नहीं पढ़ा रहा हूं, ना पी एंड एल डेप्थ में पढ़ा रहा हूं, ना एसओसीआईई डेप्थ में पढ़ा रहा हूं, ना कैश फ्लो पढ़ा रहा हूं, ना नोट्स टू अकाउंट पढ़ा रहा हूं। डेप्थ में मैं नहीं जा रहा हूं, बस जितना मुझे क्लासेस के लिए जरूरत होगा मैं उतना अभी आपको पढ़ा दूंगा। फिर जब हम लोग शेड्यूल थ्री पढ़ेंगे तो उसको डेप्थ में पढ़ा दूंगा। Is that clear everyone? Okay, चलो तो आते हैं बैलेंस शीट पे। तो बैलेंस शीट पे तो हमने ऑलरेडी बचपन से पढ़ते आए हैं। यहाँ बैलेंस शीट में क्या होता है, बैलेंस शीट में होता है असेट्स, बैलेंस शीट में होता है एक तरफ होता है असेट्स, एक तरफ होता है इक्विटी एंड लायबिलिटीज। लेकिन एक बात समझो बच्चों, एक बात आपको समझना बहुत जरूरी है। हम लोग सीए इंटर में जो पढ़े थे ना, वो था एएस का फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, एएस का बैलेंस शीट। अब जो हम लोग अब जो पढ़ेंगे CA FINAL पे, वो हम लोग पढ़ेंगे इंड एएस का बैलेंस शीट।
Is that clear to everyone? Is that clear to everyone? हम लोग सीए इंटर में पढ़े थे एएस का, CA FINAL में पढ़ेंगे इंड एएस का। सर इन दोनों में फर्क क्या है? अगर मैं बेसिक फर्क बताऊं दोनों के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, अगर आप एएस का बैलेंस शीट देखोगे ना तो पहले आता है इक्विटी, फिर लायबिलिटी और फिर यहां पे आता है असेट्स। अगर आपको सिर्फ बैलेंस शीट देख के पहचानना है कि ये फाइनेंशियल्स एएस का है या इंड एएस का है तो आप इस तरह से पहचान सकते हो। लेकिन इंड एएस में पहले आता है असेट्स, फिर आता है आपका इक्विटी एंड लायबिलिटीज। पहले आता है असेट्स, फिर आता है इक्विटी और लायबिलिटीज। तो ये होता है इंड एएस का format. Is this format basically clear to all of you? बताओ क्लियर है क्या? ये एक बेसिक पॉइंट था मैंने बताया। अब आता है सर ये एएस और इंड एएस में क्या डिफरेंस है, तो समझो बात को। एएस का मतलब होता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, जो हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स चलते आ रहे थे, जो आपने सीए इंटरमीडिएट में पढ़ा उसको बोलते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। ओके, जो इसको, इसको हम लोग बेसिक लैंग्वेज में बोलते हैं इंडियन गैप, इसको हम लोग बेसिक लैंग्वेज में बोलते हैं इंडियन गैप। तो सर ये इंड एएस क्या चीज है, ये इंड एएस क्या चीज है? तो इंटरनेशनली एक स्टैंडर्ड होता है जिसका नाम होता है IFRS, international financial reporting standards, IFRS, international financial reporting standards. ये आईएफआरएस ना दो चीज से बनता है, एक होता है आईएएस और एक होता है आईएफआरएस। सर ये अब आईएफआरएस में भी ये दो चीज होता है? जी हाँ। तो ये दो चीज का रेलेवेंस क्या है? सो आईएएस क्या होता है, जो पुराने स्टैंडर्ड्स है ना उनको बोलते हैं आईएएस। अब जो पुराने स्टैंडर्ड्स को रिप्लेस करके नए स्टैंडर्ड्स आ रहे हैं उनको बोलते हैं आईएफआरएस। तो ये IAS plus IFRS forms part of IFRS. तो ये दोनों को हम लोग क्यूमुलेटिवली आईएफआरएस ही बोलते हैं। इंडिया, इंडिया क्योंकि अब ग्लोबलाइजेशन का एरा है तो डेफिनेटली इंडिया को भी कुछ ऐसा ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स अडॉप्ट करना था जो ग्लोबली अडॉप्ट हो रहा है। तो इंडिया ने आईएफआरएस को अडॉप्ट करना चाहा, लेकिन आईएफआरएस में कुछ ऐसे चैलेंजेस थे जो इंडियन इकोनॉमी, इंडियन एनवायरनमेंट पे अप्लाई नहीं होते थे। तो इंडिया डेफिनेटली आईएफआरएस को अडॉप्ट नहीं कर पाया, बट इंडिया क्या किया, आईएफआरएस को उठाया, देखा उसमें कुछ कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, तो कुछ कुछ चीज उसमें नहीं था तो उसमें इंक्लूड कर दिया, कुछ कुछ चीज उसमें था जो हमारे इंडियन इकोनॉमी के हिसाब से नहीं चाहिए था तो उसको माइनस कर दिया, उसको बोलते हैं कार्व आउट, इसको बोलते हैं कार्व इन, इसको हम लोग बोलते हैं कार्व इन, इसको हम लोग बोलते हैं कार्व आउट।
इसको बोलते हैं कार्व आउट। और प्लस आ, कुछ छोटे मोटे माइनर चेंजेस, कुछ छोटे मोटे माइनर चेंजेस कर दिए, कुछ छोटे मोटे माइनर चेंजेस कर दिए according to the Indian economy. अब ये जो चेंजेस करने के बाद, एडजस्टमेंट के बाद आया ना, IFRS plus carve in minus carve out and minor changes के बाद जो आया वो बना आपका Ind AS, Indian accounting standards. तो इंड एएस क्या है अब आपको समझ में आया? बताओ इंड एएस है क्या चीज, वो समझ में आया? अब इनका नंबरिंग कैसे किया गया इंड एएस का, तो जैसे मैंने बताया था कि आईएफआरएस में दो चीज होते हैं, आईएएस और आईएफआरएस। तो लेट सपोज एक आपका आईएएस है, IAS one which deals with presentation of financial statements, तो इसको हमने बना दिया इंड एएस 1, इसको हमने बना दिया इंड एएस 1। लेकिन यहां पे अगर आईएफआरएस 1 था, ये आईएफआरएस 1 है, तो अब अगर इसको भी हम लोग इंड एएस 1 बनाएंगे तब तो फिर दो इंड एएस 1 हो गया, राइट। हम लोग डिस्टिंक्शन कैसे करेंगे इस पे? आईएफआरएस 1 है आपका फर्स्ट टाइम अडॉप्शन का, फर्स्ट टाइम अडॉप्शन का। तो आपका आईएफआरएस 1 के लिए क्या किया, बोला इसको हम लोग प्लस हंड्रेड कर देंगे यहां पे, तो एक नया सीरीज बन गया इंड एएस 101, इंड एएस 101। तो जैसे आपको देखोगे ना, अगर मैंने आपको यहां पे बताया था, चलो आपको एक चीज मैं आपको यहां पे बताता हूं फिर से, इसमें से मुझे आप देख के बताओ तो कौन सा आईएफ, इसमें चलो बताओ, ये आपका आईएफआरएस है, लीजेस वाला आपका आईएफआरएस है या आईएएस है, बताओ तो। लीजेस वाला आपका आईएफआरएस का है या आईएएस का है? कम ऑन टेल मी। ये आईएफआरएस को, आईएफआरएस का नंबर क्या होगा बताओगे मुझे? आपके हिसाब से इसका आईएफआरएस का नंबर क्या रहा होगा? आपके हिसाब से इसका आईएफआरएस का नंबर नहीं, हंड्रेड ऐड किया ना, सिर्फ हंड्रेड ऐड किया था, तो इसका नंबर होगा आईएफआरएस 16। इसका आईएफआरएस का नंबर क्या होगा बताओ तो? इसका होगा आईएफआरएस 15। वेरी गुड। इसका आईएफआरएस का नंबर क्या होगा बताओ तो? आईएफआरएस 2। अच्छा चलो अब फिर और बताओ, कौन सा पूछो और, ये इसका आईएफआरएस का नंबर क्या होगा बताओ तो? इंड एएस 32 का क्या होगा नंबर बताओ तो? इंड एएस 32 का आईएफआरएस में नंबर क्या होगा बताओ तो? Very good, very good, IAS 32, जो 100 सीरीज वाला है ना वो आईएफआरएस है, जो 100 सीरीज वाला है वो आईएफआरएस है। Is that clear everyone? Very good, very good. So IAS आपके जो इशू में है अभी वो है आईएएस 1 टू 41 आपके इशू में है। IAS 1, IAS 2, IAS 3, IAS 4, IAS 5, IAS 5, 6 करके आईएएस 41 तक है। और आईएफआरएस आपका 1 से लेकर 16 तक है और आईएफआरएस 17 भी आपका कुछ दिनों में आ जाएगा। सो ये है हमारा स्कोप, ये है हमारा स्कोप, ठीक है। डेफिनेटली इसमें से कुछ कुछ स्टैंडर्ड है जो हमारे सिलेबस में नहीं है, जो उनको डिलीट कर दिया गया, ऐसा कुछ है। जैसे to give an example, to give an example, IFRS 16 lease का है, IFRS 16 लीज का है, मतलब IFRS 16 लीज का है, मतलब उसका पहले कोई IAS हुआ होगा जिसको हमने मैंने डिलीट किया होगा, उसके बाद मैंने IFRS लाया होगा, राइट। तो IAS आपका जो था उसका IAS 17 हुआ करता था लीजेस का, IAS 17 हुआ करता था लीजेस का, जिसको हमने डिलीट किया, IFRS 16 लाया लीजेस के लिए। Is that clear everyone? समझ रहे हो बच्चों आप लोग? Okay wonderful. तो ये आपका बैलेंस शीट में आपको बेसिक डिफरेंस आपको ये समझना पड़ेगा कि एएस का जो बैलेंस शीट होता है उस वो स्टार्ट होता है इक्विटी से और लाइबिलिटी से, और यहाँ पे नीचे होता है, उसके नीचे होता है असेट्स। लेकिन इंड एएस का जो बैलेंस शीट होता है उसमें स्टार्ट ही होता है वो असेट्स है, फिर उसके नीचे होता है इक्विटीज और लायबिलिटीज। ये बेसिक डिफरेंस है। अब असेट्स भी दो तरह के होते हैं, नॉन करंट और करंट। नॉन करंट और करंट। अब नॉन करंट असेट्स में भी क्या होता है, पहले आपका आता है property, plant and equipment, investment property, बहुत सारे आते हैं। देखो ये कंपोनेंट्स आपको याद हो जाएंगे, आपको स्पेसिफिकली चला के याद करने की जरूरत नहीं है, वो याद अपने आप हो जाएंगे, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो असेट्स में भी दो पार्ट आता है आपका, नॉन करंट असेट्स और करंट असेट्स। अब इसके कंपोनेंट्स क्या हैं अभी वो डिस्कस नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ इतना से बता सकता हूं कि आज हम लोग जैसे पीपीई है तो ये दोनों कवर होता है आपका इंड एएस 16 में, जो हम लोग आज पढ़ेंगे। उसके बाद इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी आपका कवर होता है इंड एएस 40 में, जो भी हम लोग पढ़ेंगे। इंटेंजिबल एसेट आपका कवर होगा इंड एएस 38 में, जिसको हम लोग पढ़ेंगे। ये तीनों ही कवर होता है रादर आई से। Now biological assets आपका कवर होता है इंड एएस 41 में। फाइनेंशियल एसेट्स आपका कवर होगा अगेन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स वाले चैप्टर पे, जिसका स्टैंडर्ड क्या है 32, 107 एंड 109। डेफर्ड टैक्स आपका कवर होगा इंड एएस 12 में। अभी अदर नॉन करंट असेट्स क्या हो गए, जो बच गए वो अदर्स में चले जाते हैं। इन्वेंट्रीज आपका कवर होगा इंड एएस 2 में। अगेन फाइनेंशियल एसेट्स आपका कवर हो जाएगा इंड एएस 32, 107 और 109 ऑन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, ये पूरा। फिर other current tax assets again आपका ये कवर हो जाएगा इंड एएस 12 में।
और अदर करंट एसेट्स हो गए जो आपके बच जाते हैं। Equity share capital, other equity, ये आपका अगेन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में कवर होगा। फाइनेंशियल लाइबिलिटीज अगेन आपका ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में कवर होगा। I believe आप समझ पा रहे होगे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, इसका मतलब है बहुत जगह आ रहा है, मतलब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स छोटा चैप्टर है बड़ा चैप्टर है बताओ तो। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट देख रहे हो कितने बार आ रहा है, तो क्या मतलब है इसका? फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स छोटा चैप्टर है या बड़ा चैप्टर है? बिग चैप्टर है, वेरी गुड। नाउ फिर आपका प्रोविजंस आ रहा है यहाँ पे, तो ये हो गया आपका इंड एएस 37 में आएगा ये वाला पार्ट। यहां पे आ रहा है लीज लायबिलिटीज, तो ये आएगा आपका इंड एएस 116 में। डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी जैसे मैंने बताया ये आएगा आपका इंड एएस 12 में। फाइनेंशियल लायबिलिटी जैसे मैंने बताया अगेन ये आएगा आपका फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में। लीज लायबिलिटी आएगा आपका इंड एएस 116 में। प्रोविजंस अगेन आपका आएगा इंड एएस 37 में और करंट टैक्स लायबिलिटी आएगा आपका इंड एएस 12 में। सो बेसिकली, uh, मैंने आपको बताया कि इक्विटीज का अकाउंटिंग किस स्टैंडर्ड में करेंगे, लाइबिलिटीज का अकाउंटिंग किस स्टैंडर्ड में करेंगे, कौन सा टॉपिक किस जगह पे कवर होगा, हमने, मैंने आपको सिर्फ इतना सा बताया है। असेट्स में करंट नॉन करंट होता है, फिर इक्विटी होता है। इक्विटी में दो पार्ट आते हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी। अदर इक्विटी का मूवमेंट हम लोग दिखाते हैं statement of changes in equity में। प्लस फिर आता है आपका लाइबिलिटीज में भी दो पार्ट आता है, नॉन करंट लाइबिलिटीज और करंट लाइबिलिटीज। नाउ फिर आपके बाद उसके बाद आता है statement of changes in equity. Sir ये क्या होता है? तो statement of changes in equity comprises of two things, equity capital और अदर इक्विटी। दोनों में साल भर में क्या मूवमेंट हुआ है हम लोग वो डिस्कस करते हैं इसमें। सर ये अदर इक्विटी क्या है? अभी के लिए आप इतना समझो, other equity is nothing but reserves and surplus. आप सीए इंटर में एक टर्म पढ़े होगे ना, रिजर्व्स एंड सरप्लस, याद है? कम ऑन गाइस, या बोलो, याद है क्या? Reserves and surplus, other equity ही उसका एक फैंसी नेम है। इसमें क्या होता है वो हम लोग पढ़ेंगे डेप्थ में, डोंट वरी। तो ये देखो, इसमें statement of changes in equity में और कुछ नहीं होता है, इक्विटी शेयर कैपिटल का मूवमेंट होता है, balance at the opening, change कितना हुआ, रीस्टेट कितना किया, कितना इशू किया, balance in the current year में कितना है, बस इतना सा बोल रहा है। एंड ओपनिंग कितना है, नया क्या चेंजेस क्या हुआ और क्लोजिंग कितना है। अभी आपको ये सब एग्जैक्ट टर्म्स का मतलब समझ में हो सकता है ना आए, आपको उसमें चिंता करने की जरूरत नहीं है। Within in the due course मैं आपको सब कुछ सिखा दूंगा। अभी ये चीज बताने का इंटेंट मेरा सिर्फ इतना है कि आप एक बार बस फेमिलियर हो जाओ इन बेसिक बेसिक टर्म से, ताकि आपको ये बाद में ये पता नहीं चले सर अदर इक्विटी क्या है। मैं ये नहीं चाहता हूं कि आप बाद में ये पूछो सर अदर इक्विटी क्या है। आपको अदर इक्विटी का बेसिक मतलब मालूम होना चाहिए कि ये रिजर्व्स एंड सरप्लस का ही हिस्सा है, ऐसा कुछ ही है, वो ऐसा कुछ है। एग्जैक्टली डिस्कशन लेंथ में हम लोग करेंगे जब हम लोग शेड्यूल 3 पढ़ेंगे तब, लेकिन अभी इतना ही समझो आप।
प्लस फिर अदर इक्विटी यहाँ पे क्या आता है, देखो इसमें क्या आता है, share application money, pending allotment, capital reserve, securities premium, other reserves, retained earnings, right. और भी बहुत सारे कंपोनेंट्स आते हैं जिसका अभी मतलब आप नहीं समझ पाओगे, अभी तुरंत आप इसका मतलब नहीं समझ पाओगे, लेकिन हाँ in the due course of time definitely आप समझोगे इसका, हम मैं भी आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है। बस अभी के लिए इतना समझो, for now just understand that other equity is nothing but reserves and surplus account. Similarly अब आता है आपका P and L, P and L तो पी एंड एल तो हमने पढ़ा है पहले भी, राइट। तो पी एंड एल का भी फॉर्मेट शेड्यूल 3 ने आपको स्पेसिफाई करके दिया है। पहले आता है आपका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस, ये आप पढ़ोगे अगेन इंड एस 115 में, रेवेन्यू का स्टैंडर्ड है। Other income can come from multiple standards, okay. Now cost of material consumed आपका बेसिक इसमें पढ़ोगे आप इंड एस 2 में, ये भी चीज आप पढ़ोगे इंड एस 2 में, ये भी चीज पढ़ोगे आप इंड एस 2 में। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस के बारे में पढ़ोगे इंड एस आप 19 में। फाइनेंस कॉस्ट के बारे में पढ़ोगे आप फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में। डिप्रिसिएशन के बारे में पढ़ोगे आप इंड एस 16 एंड 40 में। Other expenses can come from multiple standards. फिर आपका आता है टोटल एक्सपेंसेस, प्रॉफिट और लॉस बिफोर एक्सेप्शनल आइटम्स। फिर एक्सेप्शनल आइटम्स क्या है आपको वो देखना होगा ना। उसके बाद सॉरी, फिर यहां पे आता है आपका एक्सेप्शनल आइटम्स और प्रॉफिट और लॉस आफ्टर एक्सेप्शनल आइटम्स आप यहां पे लिखोगे। फिर आप लगाओ टैक्स एक्सपेंस, तो टैक्स एक्सपेंस अगेन आपका आता है ये इंड एस 12 से। प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम कंटिन्यूइंग ऑपरेशन आ गया। अब ये डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन और कंटिन्यूड ऑपरेशन क्या होता है ये चीज भी हम लोग पढ़ेंगे। ये कहां पढ़ेंगे हम लोग, इंड एस 105 में पढ़ेंगे हम लोग ये चीज, ओके। नाउ फिर आता है आपका अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। तो आप मेरे को देखोगे क्लास में बहुत बार ये टर्म यूज करूंगा, other comprehensive income, other comprehensive income, other comprehensive income. तो ये अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम क्या है, तो समझो बात को, मैं यहां पे लिख रहा हूं other comprehensive income. Other comprehensive income सबसे पहला ये आपका पार्ट है पी एंड एल का, ये आपका पार्ट है पी एंड एल का। तो इसमें क्या आता है, इसमें क्या आता है, एक बात समझो, अगर कंपनी कोई भी ऑपरेशंस कर रही है, अगर कंपनी कोई भी ऑपरेशंस कर रही है तो डेफिनेटली उसको गेन और लॉस होगा, बोलो हाँ या ना। कंपनी अगर कोई भी ऑपरेशंस कर रही है तो उसको गेन और लॉस तो होगा। जो गेन और लॉस कंपनी को होता है, कंपनी को जो भी गेन और लॉस होता है, अच्छा ठीक है चलो इतना वो बात को हटाओ, मुझे इतना बताओ पी एंड एल में क्या आता है, साल भर में जो आपको गेन या लॉस हुआ वही तो पी एंड एल में रिकॉर्ड करते हो ना आप, बताओ मुझे, पूरे ईयर में आपको जो भी गेन और लॉस हुआ वही आप पी एंड एल में रिकॉर्ड करते हो। तो स्टैंडर्ड बोल रहा है जो गेन और लॉस कंपनी को हुआ वो दो तरह का होता है, एक होता है रियलाइज्ड और एक होता है अनरियलाइज्ड। बोला जो भी रियलाइज्ड गेन और लॉस है वो तो आपका पी एंड एल में ही जाएगा, वो आपका पी एंड एल में ही जाएगा। लेकिन जो आपका अनरियलाइज्ड गेन और लॉस है, जो आपका अनरियलाइज्ड गेन और लॉस है वो भी दो तरह का होता है, जिसमें सर्टेनिटी हो कि ये रियलाइज हो जाएगा, सर्टेनिटी टू बी रियलाइज्ड कि ये रियलाइज हो जाएगा, अनसर्टेन, ये अनसर्टेन है कि ये रियलाइज होगा, अनसर्टेन है कि ये रियलाइज होगा। स्टैंडर्ड बोल रहा है अगर ये सर्टेन है कि रियलाइज हो जाएगा तो पी एंड एल, लेकिन अब अगर आप अनसर्टेन हो कि ये रियलाइज होगा या नहीं होगा तो अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, तो आप डालोगे इसको अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में। लेकिन क्या हम लोग हमेशा ये चीज असेस करेंगे कि ये अनसर्टेन है या सर्टेन है? नहीं। तो इसलिए स्टैंडर्ड ने ओसीआई में क्या-क्या आइटम्स में जाएगा, स्टैंडर्ड ने आपको क्लियरली बता दिया है, शेड्यूल 3 ने आपको क्लियरली बता दिया है कि ओसीआई में क्या-क्या आइटम्स जाएगा, वो क्लियरली लिस्टेड है, आपको उसके अलावा इस पे कुछ भी नहीं डालना है। जो लिस्टेड है वही चीज जाएगा ओसीआई में। Only listed items can be recognized in OCI. Only listed items can be recognized in OCI, not everything. मैं आपको बस इसका लॉजिक बता रहा था, वो लिस्टेड आइटम्स कैसे निकाला गया, ठीक है, वो लिस्टेड आइटम्स कैसे निकाला गया, मैंने आपको उसका सिर्फ लॉजिक बताया, मैंने उसका आपको सिर्फ लॉजिक बताया। लेकिन पॉइंट यहां पे ये है कि आ, ये लॉजिक है कि जो गेन और लॉस रियलाइज नहीं हुए हैं और जो अनसर्टेन है। सर एक एग्जांपल दो ना, मैंने ये फोन खरीदा अपने यूज करने के लिए, मैंने ये फोन खरीदा अपने यूज करने के लिए, ठीक है। जब मैंने ये फोन को खरीदा था तो इस फोन का दाम था फाइव थाउजेंड रुपीज, ठीक है। मैं फोन को खरीद लिया, फोन को खरीदे हुए एक साल हो गया, मुझे लगता है कि मैं ये फोन को तीन साल चलाऊंगा, फोन को खरीदे हुए एक साल हो गया। अब क्या हुआ, फोन मार्केट में इस फोन का दाम बढ़ के हो गया एट थाउजेंड रुपीज, तो थ्री थाउजेंड का गेन हुआ, बताओ हाँ या ना, थ्री थाउजेंड का गेन हुआ। लेकिन क्या ये गेन कभी भी मेरे को रियलाइज होगा? टेल मी, क्या ये गेन मुझे कभी भी रियलाइज होगा? बोलो यार। नहीं, मैं तो इस फोन को यूज करने वाला हूं ना। अगर मैं इंटेंट होता कि हां मैं इस फोन को बेच दूंगा, अगर मेरा इंटेंट होता कि हां मैं इस फोन को बेच दूंगा तो वो रियलाइज होता और मैं इसको पीएनएल में रिकॉर्ड कर लेता। बट पॉइंट यहां पे, क्योंकि मैंने इस फोन को यूज करने के लिए लिया था और जो इसमें गेन और लॉस हो रहा है, रिवैल्यूएशन पे जो गेन और लॉस हो रहा है वो मुझे कभी भी रियलाइज होगा ही नहीं, तो इसलिए वो अनसर्टन गेन और लॉस है, अनरियलाइज्ड अनसर्टन गेन लॉस है, इसलिए वो आपका अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में चल जाता है। Is that clear to everyone?
Come on tell me guys, come on come on come on, बोलो यार। आप लोग का मैसेज नहीं आता तो फिर मुझे लग रहा है आप लोग मेरे को सुन भी रहे हो नहीं। वेरी गुड, मैसेज करते रहो, मैसेज करते रहो। ये लॉजिक क्लियर है आपको कि ओसीआई में क्यों डालते हैं हम लोग? वेरी गुड, चलो अब आगे क्या है, तो ये ओसीआई भी हम लोग पढ़ेंगे। कहां पे पढ़ेंगे ओसीआई के बारे में डेप्थ में? तो हम लोग पढ़ेंगे ओसीआई के बारे में डेप्थ में जब हम लोग पढ़ेंगे शेड्यूल थ्री, शेड्यूल थ्री प्लस, अ, अ, रिस्पेक्टिव चैप्टर्स। जैसे जैसे आते जाएगा मैं आपको बताते जाऊंगा। तो ये टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम मतलब क्या होता है? टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम मतलब P and L plus other comprehensive income मिला के बनता है आपका टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। फिर आपका आता है earning per share from continuing operations, earning per share from discontinued operation, earning per share from continued and discontinued operation. और ये तीनों चीज आप पढ़ोगे कौन से स्टैंडर्ड में? Ind AS 33 on earning per share. So ये है आपका पी एंड एल का एनालिसिस। मुझे बताओ बेसिक क्लियर है आपको? बैलेंस शीट क्या होता है, पी एंड एल क्या होता है, statement of change in equity क्या होता है, कैश फ्लो स्टेटमेंट्स। चलो कैश फ्लो स्टेटमेंट मैंने आपको यहाँ पे नहीं डाला format, but cash flow statements का भी बता देता हूँ। But cash flow statement I believe आपने क्लास 12 में भी पढ़ा होगा, सीए इंटरमीडिएट में पढ़ा होगा। चलो मैं आपको बता भी देता हूँ। तो कैश फ्लो स्टेटमेंट्स में आपका आता है, यहां पे आप लिखते हो, अब जो भी देखो कैश फ्लो स्टेटमेंट्स में ना आपको सिर्फ इतना सा बात ध्यान में रखना है, जो कैश एंड बैंक अकाउंट आपने बनाया उसमें जो भी ट्रांजैक्शंस दिए हैं, जो भी ट्रांजैक्शंस दिए हैं, बस आपको सारे ट्रांजैक्शंस को तीन हेड्स में क्लासिफाई करना है और कुछ नहीं करना है। Cash flow from operating activity, cash flow from investing activity और cash flow from financing activity. अब कैसे क्लासिफाई करते हैं हम लोग कैश फ्लो के चैप्टर में पढ़ेंगे। तो ये मिल के आपका आता है total cash flow during the year. अब अगर आप इसमें कैश फ्लो का ओपनिंग बैलेंस ऐड कर दो, मतलब opening balance plus cash flow, uh, during the year will give you closing balance, will give you closing balance. यही आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट है। डेफिनेटली इसका प्रेजेंटेशंस एंड फॉर्मेट हम लोग पढ़ेंगे, बट अभी मेरा, जैसे मैंने आपको बताया कि मेरा इंटेंट यहां पे आपको फॉर्मेट पढ़ाना नहीं है, मेरा इंटेंट यहां पे आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स, कुछ बेसिक टर्म्स पढ़ाना है जो आपको पूरे क्लासेस में जरूरत पड़ेगा। Is that clear everyone?
Very good. सो ये रहा हमारा एफआर का एक बेसिक डिस्कशन जो आ, हमारे ओवरऑल लेक्चर्स में काम चलेगा, ठीक है। पॉइंट नंबर थ्री ये होता है एलडीआर क्वेश्चंस का फाइल है। अब जैसे जैसे हम लोग चैप्टर पढ़ते जाएंगे, जैसे हम लोग पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं इंड एएस सिक्सटीन स्टार्ट करेंगे, अभी हम लोग इंड एएस सिक्सटीन स्टार्ट करेंगे, that deals with property plant and equipment. तो क्या करेंगे, जैसे ही हम लोग ये चैप्टर खत्म करेंगे ना, इंड एएस सिक्सटीन का पीपी का जैसे ही हम लोग चैप्टर खत्म करेंगे ना, तो मैं आपको कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस आइडेंटिफाई करके दूंगा, कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस आपको आइडेंटिफाई करके दूंगा। तो आपका प्रोसेस कैसे होना चाहिए पढ़ाई का, मैं वो बताता हूं आपको। जैसे से मैं क्लास करा रहा हूं आपको, मैं आपको क्लास करा रहा हूं, तो आपको ये इंश्योर करना है कि जो आपके क्वेश्चन बैंक में जो क्वेश्चंस हैं, फर्स्ट टाइम आप सारे क्वेश्चंस को कवर करोगे मेरे साथ साथ, सारे one to one A to Z सारे क्वेश्चंस को कवर करोगे। जब आप सेकेंड टाइम रिवाइज करोगे ना, तो मैं जो यहां पे आपको क्वेश्चंस लिख के दूंगा, सिर्फ आप उनको सॉल्व करोगे। डेफिनेटली इन क्वेश्चन के नंबर्स को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं कुछ क्वेश्चन है जो आ, ये उतना ठीक है हो जाएगा मैनेज, या कुछ क्वेश्चन है जो सर ने नहीं लिखा है लेकिन मुझे लगता है कि करना चाहिए, तो आप वहां पे ये अपने हिसाब से भी अमेंड कर सकते हो। बट हाँ, मैं एक जेनरिक दूंगा, लेकिन I will recommend all of you कि आप इसको अपने हिसाब से भी चेंज करते रहना, क्योंकि जो मैं सोच रहा हूं और जो सो, आप सोच रहे हो वो डेफिनेटली दोनों बराबर नहीं होगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से भी इसको एडजस्ट करते रहना। फिर क्या होगा, मैं आपको सेकेंड रिवीजन हो गया, थर्ड रिवीजन में आपको कौन से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, इसमें से कुछ कुछ क्वेश्चन को हम लोग एलिमिनेट करते जाएंगे, इसी में से कुछ कुछ क्वेश्चन को हम लोग एलिमिनेट करते जाएंगे। और प्लस कोई कोई चैप्टर जैसे एम्प्लॉय बेनिफिट, जैसे बिजनेस कॉम्बिनेशन, जैसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, इनमें मैं आपको कुछ कुछ मास्टर क्वेश्चंस भी बना के दूंगा जो आपके बहुत सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को कवर करेंगे। और जहां तक पॉसिबल हो आप लोग भी ट्राई करो मास्टर क्वेश्चंस बनाने की। Is that clear everyone? चलो तो अब आते हैं हम लोग पहले चैप्टर में, that is Ind AS sixteen property plant and equipment, lecture number one. यहां तक आप लोगों को कोई भी कुछ भी क्वेरीज है, कुछ भी पॉइंट्स डिस्कस करना है तो प्लीज डिस्कस, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। आप आगे बढ़ूं? कम ऑन गाइस, बोल दो। चलो, इंड एएस सिक्सटीन आता है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। तो सबसे पहला आपको इसमें कॉन्सेप्ट पढ़ना होगा। Do you know what is the difference between asset versus expense? या फिर इसको मैं अगर क्वेश्चन को थोड़ा सा और डिफरेंट तरह से पुटअप करूं, what is the difference between capitalise versus expense of?
बताओ, can anyone tell me the difference? क्या डिफरेंस है इन दोनों में? सिंपल सा पॉइंट है, अगर आप कभी भी कोई भी पेमेंट कर रहे हो, अग-, जब भी आप कोई भी पेमेंट कर रहे हो, जब भी आप कोई भी पेमेंट कर रहे हो या पेमेंट के लिए लाइबिलिटी इनकर कर रहे हो, लाइबिलिटी रिकॉर्ड, रिकॉग्नाइज कर रहे हो, उस पेमेंट का बेनिफिट्स, उस पेमेंट का बेनिफिट्स अगर आपको आपने पेमेंट किया, बेनिफिट्स मिला, तो ये हो गया एक्सपेंस ऑफ। लेकिन अगर आपने पेमेंट किया और बेनिफिट्स आपको वन पीरियड से ज्यादा मिलेगा तो उसको बोलते हैं असेट, उसको बोलते हैं असेट। Is that clear? जैसे एग्जाम्पल, जैसे एग्जाम्पल, अ, आप लोग गए मूवी देखने, आपने मूवी देखने गया, मूवी का टिकट पे किया, राइट, मूवी का टिकट के लिए पे किया, मूवी जाके देखा, बेनिफिट्स मिला, पे किया, बेनिफिट्स तुरंत मिला, एक्सपेंस ऑफ, एक्सपेंस ऑफ। मैंने जाके एक लैपटॉप खरीदा, मैंने जाके एक लैपटॉप खरीदा, जब मैं जाके लैपटॉप खरीदा तो क्या हुआ, मैंने लैपटॉप के लिए पेमेंट किया, अब मेरे को लैपटॉप में तीन साल यूज करूँगा तो मेरे को लैपटॉप का बेनिफिट तीन साल तक मिलते रहेगा। This is my asset, this is my asset, this is my asset. अब क्या होता है, जब भी हम लोग, देखो एक बात समझो, एक बात समझो, सबका घर जो है ना, अल्टीमेट घर जो है ना, वो है पी एंड एल। जैसे आदमी जो भी जन्मा है वो एक ना एक दिन मर के मरेगा ही मरेगा, एक ना एक दिन तो मरना ही है सबको, राइट। जो फूल टूटा है वो मुरझाएगा, जो आदमी जन्मा है वो मरेगा। उसी तरह से जो भी खर्चा हुआ है वो पी एंड एल में जाएगा ही जाएगा, या तो तुरंत पी एंड एल में जाएगा या over a period of time P and L में जाएगा। समझो, अगर आपका एक्सपेंस है तो वो तुरंत का तुरंत ही पी एंड एल में चल जाता है क्योंकि आपको बेनिफिट्स मिल गया। लेकिन अगर आपने असेट रिकॉर्ड कर लिया, अगर आपने असेट रिकॉर्ड कर लिया तो क्या करोगे, क्योंकि आप बोल रहे हो कि इस असेट से आपको बेनिफिट्स तीन साल में मिल रहा है, तो उस असेट को आप डेप्रिसिएट करके पी एंड एल में भी तीन साल भेजोगे। Applying matching concept, applying matching concept, आप उस एसेट को पी एंड एल में भी तीन साल में भेजोगे। Is the meaning clear between asset and expense now? Capitalisation and expense of meaning clear है? देखो, आ, कुछ कुछ ना बेसिक टर्म्स होते हैं जो मुझे, आ, चाहिए कि आपको ये पता हो, तो वो मैं बताऊँगा आपको, ठीक है।
नाउ अब आता है दूसरा पॉइंट, जो आपका असेट होता है ना, जैसा मैंने आपको अभी तुरंत ही पढ़ाया था कि असेट दो तरह का होता है, एक होता है आपका नॉन करंट असेट और एक होता है आपका करंट असेट। मैं अभी करंट असेट के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, मेरे को डिस्कस करना अभी non current asset. Non current asset में भी बच्चों बहुत तरह के नॉन करंट असेट्स होते हैं। कैसे? एक होता है आपका टेंजिबल नॉन करंट असेट, जिसके बारे में मुझे डिस्कस करना है। उसके अलावा होता है आपका इनटेंजिबल नॉन करंट असेट, ठीक है। उसके अलावा होता है आपका फाइनेंशियल नॉन करंट असेट, मैंने आपको दिखाया था ये टर्म्स। उसके अलावा होता है अदर नॉन करंट असेट्स। बोलो ये चारों टर्म मैंने आपको दिखाया था क्या बैलेंस शीट में? Come on tell me guys. तो मेरा डिस्कशन अभी अगेन इन तीनों पे नहीं है, मेरा डिस्कशन अभी है सिर्फ और सिर्फ टेंजिबल नॉन करंट असेट्स पे। नाउ डेफिनेटली आई बिलीव आपको टेंजिबल और इनटेंजिबल का डिफरेंस मालूम होगा। टेंजिबल मतलब something which has physical substance, intangible मतलब something which does not have physical substance. Financial मतलब जिसमें पैसा का लेन देन होगा, अदर नॉन करंट मतलब अदर जो भी बच गया वो उसमें जाता है। अब टेंजिबल नॉन करंट असेट्स बच्चों ना अगेन दो तरह का होता है। Tangible non current assets again दो तरह का होता है। एक होता है आपका प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट, और दूसरा होता है इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। एंड मैंने ये देखा है कि बच्चों को ना ये क्लासिफाई करने में बड़ा डिफरेंट समझ में नहीं आता उनको कि ये पीपीई है या इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है। बच्चे यही क्लासिफाई नहीं कर पा रहे कि ये पीपीई है या इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है। So first of all let us understand ये पीपीई है या इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है, ये क्लासिफाई कैसे करें। सो, उसके लिए पहले मैं क्या करता हूं, मैं आपको पहले पीपीई का डेफिनेशन बताता हूं, फिर मैं आपको आईपी का डेफिनेशन बताता हूं, फिर हम लोग दोनों का डिफरेंस देखेंगे। ओके, देखो मैंने अपना टाइम सेव करने के लिए कुछ कुछ चीजें जो मुझे क्लास में लिखनी पड़ेंगी वो मैं लिख के लाता हूं, क्योंकि आई डोंट वांट कि मैं लिखने में क्लास में टाइम वेस्ट करूं। आई वांट कि हमारा टाइम जो है क्लास में एक एक सेकेंड वैल्यूबल हो, क्योंकि आपका एग्जाम नवंबर में है और हम लोग को उसको रेस्पेक्ट करना चाहिए।
ना, तो ये डेफिनेशन है पीपीई का और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी का। सबसे पहले हम लोग प्रॉपर्टी डेफिनेशन को समझते हैं, दोनों के इंडिविजुअली दोनों के डेफिनेशन को समझते हैं, उसके बाद हम लोग दोनों के डेफिनेशन में पढ़ेंगे, ठीक है। आ जाओ। अब property plant and equipment, as you know कि ये इसका स्टैंडर्ड जो है ये है आपका इंड एएस 16। सर एग्जाम में स्टैंडर्ड नंबर लिख के आने हैं क्या? अगर याद रहा तो लिख देना, नहीं याद रहा तो नहीं लिखना, अलग से एफर्ट डाल के याद करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना, ठीक है। जित मैं बट मैं आपको बोलता हूं कि क्लास में मैं इतने बार स्टैंडर्ड का नाम लूंगा ना कि आपको अपने आप याद हो जाएगा, बट आप खुद से एफर्ट्स लेके याद मत करना। इंड एएस 40 ना, पीपीई का मतलब क्या होता है? बोला ये एक ऐसा टेंजिबल एसेट है। टेंजिबल जैसे बोला ना, मतलब दुनिया जहान में आपको जो भी टेंजिबल दिख रहा है सब चीज को कवर कर लिया। जैसे ये आ, ये टेबल, ये चेयर, ये लैप, ये लैपटॉप, ये माइक, ये कैमरा, ये मॉनिटर, ये ट्यूबलाइट्स, ये एसी, ये पूरा सिस्टम, ये पूरा लाइटिंग सिस्टम, ये कबर्ड, ये सब कुछ टेंजिबल है, सब कुछ को कवर कर लिया, सब कुछ को कवर कर लिया। ये बिल्डिंग भी टेंजिबल है तो ये बिल्डिंग को भी कवर कर लिया, बगल में लैंड है वो भी टेंजिबल है उसको भी कवर कर लिया, ठीक है, टेंजिबल। लेकिन अब कुछ कुछ चीजों को अपना स्पेसिफाई करा, बोला देखो पहले बोला टेंजिबल, जो भी टेंजिबल है सब कुछ यहां पे कवर किया। फिर बोल रहा है जो हेल्ड फॉर तीन पर्पस, बोला इन तीनों में से कोई भी एक चीज के लिए हेल्ड फॉर होगा हो जाएगा काम। पहला, प्रोडक्शन और सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज। एग्जाम्पल, मेरे पास एक मशीन है, जैसे चलो मेरे पास ये लैपटॉप है जिससे मैं आपको क्लासेस को डिलीवर करता हूं। So this laptop is helping me in supply of services. So this laptop is a PPE for me. This laptop is tangible. This laptop is helping me in supply of services and the life is more than one period. So ये लैपटॉप मेरे लिए हो गया property, plant and equipment. Now again फिर क्या बोल रहा है, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स। जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है, जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है वो उसके पास मशीन्स होते हैं जिससे वो गुड्स बनाती है, वो गुड्स बनाती है। तो वो मशीन क्या हुआ, टेंजिबल है, गुड्स बना रहा है, life more than one period है, पीपीई हो गया। फिर आता है रेंटल टू अदर्स। मेरे पास ये लैपटॉप है, मैं लैपटॉप को किसी और को रेंट पे दे दिया, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट हो गया। थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट किसी कंपनी का कॉर्पोरेट ऑफिस है, ये चलो कॉर्पोरेट ऑफिस छोड़ो, पता है आ, हमारे ऑफिस में एक आ, एक एडमिन टीम बैठती है जो पूरा अकाउंट्स देखती है, ठीक है। एक, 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 एक लड़का बैठता है जो पूरा अकाउंट देखता है, पूरा अकाउंट बैठता है देखता है, ठीक है ना। अब वो लड़का के पास भी लैपटॉप है। एक बात बताओ, क्या उस लैपटॉप से कोई गुड्स बन रहा है? नहीं। कोई सप्लाई ऑफ सर्विस हो रहा है? नहीं। क्या वो रेंटल पे दिया गया है? नहीं। लेकिन वो लैपटॉप से एडमिन काम हो रहा है, राइट? वो लैपटॉप से एडमिनिस्ट्रेशन का काम हो रहा है, वो बिजनेस को एडमिनिस्ट्रेट कर रहा है। तो बोला वो भी मेरा प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, वो भी मेरा प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है। Is that clear everyone? तो बोला तीन चीज बोल रहा है, तीन चीज बोल रहा है। अगेन पीपी में तीन चीज बोल रहा है। पहला बोल रहा है टेंजिबल होना चाहिए, टेंजिबल होना चाहिए पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट यहां पे held for any of the three uses, तीनों में से कोई भी एक यूज के लिए हो, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स या supply of services, rental to others या एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस, और वो held for more than one period होना चाहिए। Then we say it is, then we say it is a property plant and equipment. तो सर इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी क्या होता है? इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी क्या होता है? अब इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में क्या बोला, लैंड, बिल्डिंग, बोथ या part thereof. Sir part thereof मतलब एक फ्लोर मेरा है, सिर्फ एक पूरे बिल्डिंग में सिर्फ एक फ्लोर मेरा है, या एक फ्लोर में तीन फ्लैट, तीन ऑफिसेस हैं, उसमें सिर्फ एक ऑफिस मेरा है, उसको बोलते हैं part thereof. Okay, held for rental to others या कैपिटल अप्रिसिएशन या दोनों के लिए है, तो बोला वो आपका इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी बन जाता है। मतलब अगर आपके पास कोई लैंड है, कोई बिल्डिंग है या दोनों है, या आपके पास उसका सिर्फ एक पार्ट है, अगर आपने किसी और को रेंटल देने के लिए रखा है तो वो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, अगर आपने कैपिटल अप्रिसिएशन के लिए रखा है तो वो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, अगर दोनों के लिए रखा है तो भी इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। तो ये हो गया आपका पीपीई और आईपी का डेफिनेशन। अब I believe आपको एक क्वेरी आपके मन में अराइज होना चाहिए। चलो मुझे बताओ कुछ इस दोनों के डेफिनेशन को पढ़ के आपके मन में एक क्वेरी आना चाहिए। कम ऑन टेल मी, बोलो यार, कुछ है इन डेफिनेशन में जो इनकंसिस्टेंट है, जो आपस में क्लैश कर रहा है? पीरियड नहीं, it's not the period. Very good Vrinda, very good Prakash. अब आप बोलो सर यहां पे आप बोल रहे हो कि tangible assets given for rental to others PPE है, तो लैंड भी तो टेंजिबल है, लैंड भी तो टेंजिबल है, तो लैंड अगर रेंटल पे दिया तो पीपीई हुआ ना। यहां पे आप बोलो रेंट रेंटल, लैंड अगर रेंटल पे दिया तो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी हो गया। यहां पे बोल रहे हो अगर लैंड अगर रेंटल पे नहीं दिया तो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी हो गया। तो इसका क्या मतलब हुआ सर? वेरी गुड पॉइंट। अब समझो बात को यहां पे।
आ, आ, आपके क्वेरी पे भी मैं आऊँगा विश्वनी, पहले मैं रेंटल का पॉइंट समझाना चाहता हूँ। एक बात बताओ ना, आपने कभी ऐसा सुना है कि मैंने लैपटॉप पे इन्वेस्ट किया? बताओ, आप कभी भी इन्वेस्टमेंट, आपके पास कोई सरप्लस फंड्स था, आप उसको लैपटॉप पे डाल दिए कि मेरे लैपटॉप का वैल्यू बढ़ते रहेगा, ऐसा होता है क्या? बताओ पहला बात, कम ऑन टेल मी। आपके पास सरप्लस फंड्स था, आपने उस सरप्लस फंड से लैपटॉप ले लिए, क्यों? क्योंकि लैपटॉप का तो दाम बढ़ेगा और आपको फायदा हो जाएगा। ऐसा होगा क्या? क्योंकि लैपटॉप अगर आप एक बार ले लिए तब तो वो सेकंड हैंड हो गया, दाम तो डेफिनेटली गिरेगा ही गिरेगा, आपको तो नुकसान होगा। तो कोई भी आदमी पहला बात लैपटॉप, लैपटॉप को ये इन्वेस्टमेंट के लिए लेगा क्या? नहीं। और यहाँ पे नाम क्या है? Investment property. अब point number one, point number two, standard क्या बोल रहा है आपको मैं बहुत सिंप्लीफाई कर दूँ। ये जो रेंटल बोल रहा है ना स्टैंडर्ड, ये जो रेंटल बोल रहा है ना स्टैंडर्ड, ये रेंटल में एक्सेप्ट फॉर, यहाँ पे ऐसे एक्सेप्ट नहीं लिखता, other than property, other than property मतलब क्या हुआ कि प्रॉपर्टी अगर रेंटल पे दिया गया है, रेंटल पे अगर आपने प्रॉपर्टी को दिया है, रेंटल में अगर आपने प्रॉपर्टी को दिया है तो वो बनेगा आपका investment property under Ind AS 40। अगर रेंटल पे आपने एनी अदर टेंजिबल असेट्स को दिया है, any other tangible non current assets, any other tangible non current assets को दिया है, तो वो बनेगा आपका property plant and equipment under Ind AS 16। मतलब अगर मैंने लैपटॉप को रेंट पे दिया है तो बताओ तो क्या होगा? प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है? लैंड, बिल्डिंग या बोथ या पार्ट, ये होता है प्रॉपर्टी का मतलब। मतलब बताओ, अब मैंने लैपटॉप को रेंटल पे दिया है, ये क्या होगा? पीपीई या आईपी? पीपीई या आईपी? Come on tell me. मैंने लैपटॉप को रेंट पे दिया है, पीपीई। मैंने एक, मेरे पास फ्लैट था, मेरे पास एक फ्लैट था, मैंने उसको रेंटल पे दिया है, PPE IP. Very good Vrinda, very good, IP. तो अब, अब मुझे बताओ, अब आप डिफरेंस समझ रहे हो पीपीई क्या होता है और आईपी क्या होता है? Is the difference clear to all of you? Is the difference clear to all of you? What is the difference between PPE और आईपी?
Now I believe, uh, you are in a better position to study PPE. अब हम लोग पीपीई पढ़ सकते हैं, क्योंकि अब आपको ये मतलब समझ में आ गया कि पीपीई क्या होता है और आईपी क्या होता है। तो अब मैं अपना स्टार्ट कर रहा हूं actual standard on Ind AS 16 on property plant and equipment. अब हमारा स्टैंडर्ड स्टार्ट हो रहा है। ओके नाउ तो चल रहे हम लोग कैप्सूल पे, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। पहले मुझे ये बताओ, ये डेफिनेशन पढ़ो और मुझे बताओ डेफिनेशन क्लियर है क्या, और इस डेफिनेशन में अपने ही बुक में एक पॉइंट लिखो, रेंटल टू अदर जहां लिखा हुआ है ना, आप लोग यहां पे लिखो अदर देन प्रॉपर्टी। क्यों? क्योंकि अगर प्रॉपर्टी रेंटल पे दिया है तो वो इंड एएस 40 में कवर होता है। लिखो ये वाला पॉइंट और मुझे बताओ क्लियर यहां तक, क्लियर है क्या यहां तक? Is it clear everyone? Very good. अब आता है स्कोप ऑफ इंड एएस 16। चलो मैं बताता हूं। ये जो क्लास नोट्स है बच्चों, आ, दो आई विल रिकमेंड कि आप लोग, आ, मेरे साथ साथ लिखते जाना जो मैं लिख रहा हूं, ठीक है। प्लस, प्लस ये चीज ध्यान रखना, जब मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं तो वो इंपॉर्टेंट है लिखने से। अगर लिखना छूट भी जाए कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये वाले नोट्स मैं एनीवेज आपको अपलोड कर दूंगा ड्राइव पे। मैं आज ही ड्राइव एक, का एक लिंक बना दूंगा, ये सारे नोट्स ड्राइव पे अपलोडेड हो रहेंगे, ठीक है। ऑन ए डेली बेसिस मैं ड्राइव पे नोट्स अपलोड करते जाऊंगा। सो लिखने के चक्कर में मैं जो बोल रहा हूं उसको सुनना मिस मत करना, because that is more important. Notes तो आप फिर भी बाद में लिख सकते हो। और दूसरा, दूसरा ये गलती मत करना कि इस नोट्स को प्रिंट लेके अपना नोटबुक बना लियो, ये गलती मत करना। नोट्स को अपने कॉपी में लिखना, क्योंकि जो आप लिखते हो तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत बेटर होती है। सो नोट्स को अपने कॉपी में लिखना। ओके, नाउ दूसरा बात, समझो बात को, हेल्ड फॉर यूज है, अगर कोई टेंजिबल नॉन करंट असेट्स है वो हेल्ड फॉर यूज है तो बताओ तो ये क्या होगा? तब स्टैंडर्ड बोलता है कि ये हो जाएगा आपका property plant and equipment under Ind AS 16। Now but अगर कोई टेंजिबल, अ, असेट्स है, अगर कोई टेंजिबल असेट्स है बट वो हेल्ड फॉर सेल है, बट वो हेल्ड फॉर सेल है in the ordinary course of business, held for sale है in the ordinary course of business, मैंने, मैं, मतलब मैंने उसको परचेज ही किया था सेल करने के लिए, बताओ ये क्या होगा? वेरी गुड वृंदा, ये बन जाएगा आपका इन्वेंटरी अंडर इंड एएस 2। ये हेल्ड फॉर सेल है। सर अभी तो आपने बताया हेल्ड फॉर सेल, नहीं समझो बात को, held for sale in ordinary course and held for sale दोनों डिफरेंस होता है, दोनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है समझो। Held for sale in ordinary course क्या हुआ, मैंने परचेज ही किया था उसको सेल करने के लिए तो वो इन्वेंट्री बन गया। हेल्ड फॉर सेल क्या हुआ, मैंने परचेज किया था उसको यूज करने के लिए, मैंने ये लैपटॉप लिया था यूज करने के लिए, बट मैंने इस लैपटॉप को 3 साल यूज किया भी, 3 साल यूज कर लिया, लेकिन अब लगता है कि मुझे इस लैपटॉप को बेच देना चाहिए क्योंकि मार्केट में नई टेक्नोलॉजी आ गई है, इस लैपटॉप को बेच देना चाहिए और नया लैपटॉप ले लेना चाहिए। तो ये लैपटॉप को मैं साइड रख दूँगा और नया लैपटॉप खरीद लिया। ये लैपटॉप को जैसे मैंने साइड रखा ये बन गया हेल्ड फॉर सेल। तो इसका अकाउंटिंग हम लोग पढ़ते हैं, आ, आपका इंड एएस 105 में पढ़ते हैं, इंड एएस 105 में पढ़ते हैं। Is that clear? Now इसको, इसका नाम होता है non current assets held for sale. Ind AS 105 का नाम है non current assets held for sale. Now property अगर रेंटल पे दिया गया हो तो बताओ तो क्या होगा इसका? अगर कोई प्रॉपर्टी रेंटल पे दिया गया है तो बताओ इसका क्या होगा? Come on tell me guys. Investment property under Ind AS 40, but अगर कोई प्लांट एंड इक्विपमेंट अगर रेंटल पे दिया गया है तो क्या होगा? 16। बोलो क्लियर? ये हो गया आपका पीपीई का स्कोप।
तो हमने पढ़ लिया मीनिंग ऑफ पीपीई पढ़ लिया हमने, हमने पढ़ लिया मीनिंग ऑफ पीपीई, हमने पढ़ लिया स्कोप ऑफ इंड एएस 16। अभी ये कॉन्सेप्ट है बियरर प्लांट का, इसको मैं अभी नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं पढ़ाऊंगा, अभी रुक जाते हैं। चलते हैं रिकॉग्निशन प्रिंसिपल में। रिकॉग्निशन प्रिंसिपल पे अब ये रिकॉग्निशन प्रिंसिपल क्या बोलता है, लिखो यहां पे। हमने अभी तक क्या पढ़ा कि ये जो टेंजिबल नॉन करंट असेट है ये पीपीई है या नहीं, राइट? पीपीई यस और नो, पीपीई और नॉट, ऐसे लिखते हैं, पीपीई है या नहीं। हमने अभी तक ये पढ़ा, लेकिन अब आपको रिकॉग्निशन प्रिंसिपल क्या पढ़ा रहा है बताएगा कि अगर ये पीपीई है, अगर ये पीपीई है तो इसको रिकॉग्नाइज करें या नहीं, इसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिकॉग्नाइज करें या नहीं, इसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिकॉग्नाइज करें या नहीं। हमें ये पढ़ना है रिकॉग्निशन प्रिंसिपल में कि इसको रिकॉग्नाइज करें या नहीं। उससे पहले मुझे एक क्वेरी आई हुई थी, पहले मैं वो क्वेरी ले लेता हूं। आ, किसी बच्चे ने मुझसे क्वेरी पूछा था, एक मिनट, हाँ विश्वनी ने पूछा था मोर देन वन नहीं हुआ तो क्या होगा। तो विश्वनी ने मुझसे डेफिनेशन पूछा था कि अगर मोर देन वन नहीं हुआ तो क्या होगा। तो विश्वनी ये नॉन करंट नहीं होगा ना फिर, अगर ये मोर देन वन नहीं हुआ मतलब ये करंट हो गया, और अगर करंट हो गया मतलब आपको बेनिफिट्स इसका इसी साल में मिल जाएगा, इसी साल में बेनिफिट्स मिल गया मतलब आप इसको एक्सपेंस ऑफ करके पीएनएल में डाल दोगे, आप इसको एक्सपेंस ऑफ करके पीएनएल में डाल दोगे। ओके, नाउ अब आता है रिकॉग्निशन प्रिंसिपल। तो रिकॉग्निशन प्रिंसिपल में मैं बता रहा था आपको कि अभी तक हमने पढ़ा कि ये पीपीई है या नहीं, डेफिनेशन से हमने देखा कि ये पीपीई है या नहीं। अब हमने देख लिया कि अच्छा चलो ये पीपीई तो है, अब क्वेश्चन आता है कि इसको हम लोग रिकॉग्नाइज करें या नहीं। आप पॉइंट सर ऐसा क्यों बोल रहे हो रिकॉग्नाइज करें या नहीं, रिकॉग्नाइज तो होगा ना, अगर पीपीई है तो रिकॉग्नाइज तो होगा ना। मैं आपको एक बहुत ही क्लासिक एग्जांपल देता हूं। पता है हम लोग जब क्लास में ये लैपटॉप लेके बैठते हैं ना, तो ये लैपटॉप लगातार तीन घंटे चार घंटे चलते हैं। जैसे अगर मैं आपकी क्लासेस की बात करूं तो तीन घंटे क्लासेस चलेंगे आपकी, राइट। अगर मैं जैसे मैं एसीसीए पढ़ाता हूं तो एसीसीए की क्लासेस पता है फोर आवर्स कंटिन्यूअसली चलती है, फोर आवर्स एट ए स्ट्रेच। तो अगर लैपटॉप फोर आवर्स चलेगा एक साथ तो लैपटॉप डेफिनेटली हीट हो जाता है। तो मैंने ना एक डिवाइस मंगाया था जिससे लैपटॉप का हीट अब्जॉर्ब हो जाए और लैपटॉप का लाइफ मेंटेन रहे। अब जब वो डिवाइस मैंने अमेजन से ऑर्डर किया, और आपका पता है कि आजकल क्या होता है, कोई भी कॉस्टली डिवाइस अगर आप अमेजन से ऑर्डर करोगे ना तो उसमें होता है कि आप सिर्फ उसको रिप्लेस कर सकते हो, रिटर्न नहीं कर सकते हो। तो मैंने वो डिवाइस मंगाया, इट कॉस्ट में अराउंड एट थाउजेंड या नाइन थाउजेंड मेरे को कॉस्ट पड़ा था उस डिवाइस का, कि वो लैपटॉप के नीचे रख दूंगा वो हीट पूरा अब्जॉर्ब कर लेगा उसका। तो जब मैं मंगाया वो देखा, फिर मैं इस लैपटॉप के नीचे लगाया तो वो आ, वो जो लैपटॉप के नीचे मैं लगाया तो वो डिवाइस लैपटॉप के साथ कंपैटिबल नहीं हुआ।
अब पॉइंट क्या हुआ, कंपैटिबल नहीं तो मैं उसको यूज कर सकता हूं क्या, बताओ? Can I use that device? Tell me, can I use the device? नहीं। Can I return the device? नहीं। तो मैंने इसको OLX पे सेल करना चाहा तो OLX पे भी सेल नहीं हुआ, OLX पे भी सेल नहीं हुआ। तो मैं क्या उसको मैं सेल कर सकता हूं? मैं सेल भी नहीं कर सकता हूं। तो बताओ क्या उस डिवाइस से मेरे को कोई भी इकोनॉमिक बेनिफिट्स है? क्या उस डिवाइस से मेरे को कोई भी इकोनॉमिक बेनिफिट्स है? Come on tell me. ना यूज करके, ना सेल करके, ना रिटर्न करके मेरे को कहीं से भी कोई भी इकोनॉमिक बेनिफिट्स नहीं है। Come on tell me guys, right ना। अगर मेरे को उस डिवाइस से बेनिफिट्स ही नहीं तो क्या मैं वो पीपीई तो है, क्योंकि देखो वो डिवाइस टेंजिबल था, हेल्ड फॉर यूज था, इन एडमिन पर्पस के लिए यूज था, ठीक है, या सप्लाई ऑफ सर्विस भी बोल सकते हो, ठीक है। एंड तीसरा, life was more than one period, उसका लाइफ तीन से चार साल आराम से चलता वो लोग, ठीक है। तो वो टेंजिबल भी था, सब चीज था, तो वो पीपीई का डेफिनेशन तो मीट कर रहा था, वो पीपीई का डेफिनेशन तो मीट कर रहा था, लेकिन वो रिकॉग्नाइज फिर भी नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि मेरे को उससे कोई बेनिफिट्स नहीं मिलने वाला है, मेरे को उससे कोई भी बेनिफिट्स नहीं मिलने वाला है, सो इसलिए I will not recognise that. So ऐसा हो सकता है कि कोई असेट ऐसा हो जो पीपीई तो है, पीपीई तो है, लेकिन वो रिकॉग्नाइज नहीं होगा। सो कैसे आइडेंटिफाई करें कि वो पीपीई रिकॉग्नाइज होगा या नहीं होगा? तो उसके लिए स्टैंडर्ड बोलता है आपका यहां पे कि ये दो कंडीशन है जो आपके मीट होने चाहिए। ये जो दो कंडीशन है वो आपके मीट होने चाहिए। क्या दो कंडीशन है? पहला कंडीशन कि probable economic benefits, probable future economic benefits is probable, या फिर बोल सकते हो future economic benefits are probable to flow to the entity. Okay, entity को फ्लो होगा इकोनॉमिक बेनिफिट्स, जबकि मेरे केस में वो इकोनॉमिक बेनिफिट्स फ्लो नहीं कर रहा था, तो इसलिए मैं उसको रिकॉग्नाइज नहीं कर पाया। ना cost can be measured reliably, उसका आपको परचेस करने का या बनवाने का कितना कॉस्ट लगा, आपको वो कॉस्ट भी मालूम होना चाहिए। तो दो कंडीशन है, दो कंडीशन है, आपको कितना कॉस्ट लगा वो मालूम होना चाहिए, आपको इकोनॉमिक बेनिफिट्स फ्लो करेगा वो प्रोबेबल होना चाहिए कि उसका इकोनॉमिक बेनिफिट्स आपको मिलेगा। कितना मिलेगा डेफिनेटली आप ये तुरंत एस्टिमेट नहीं कर पाएंगे, बट स्टैंडर्ड बोल रहा है प्रोबेबल है कि इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलेगा। प्रोबेबल मतलब हाई चांसेस है कि प्रोबेबल आपको इकोनॉमिक बेनिफिट्स का मिलेगा ही मिलेगा। तो बोला अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाते हैं तो हाँ हम लोग अपने पीपी को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिकॉग्नाइज कर लेंगे। अब पॉइंट आता है कि अगर ये कंडीशन में से कोई भी एक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ हो, जैसे मेरे केस में कॉस्ट तो मालूम था मेरे को लेकिन उसका इकोनॉमिक बेनिफिट्स नहीं था, तो मैंने क्या किया, उसको पीपी तो रिकॉग्नाइज नहीं किया, तो मैंने क्या किया, मैं बताओ, अच्छा मेरे मन में थॉट प्रोसेस क्या आया होगा बताओ, मेरे मन में थॉट प्रोसेस क्या आया होगा जब वो डिवाइस को मैं ना यूज कर पाया ना सेल कर पाया, बताओ मेरे मन में थॉट प्रोसेस क्या आया होगा कि ये पैसा तो ये पैसा तो डैश हो गया, बताओ, बर्बाद हो गया, नुकसान हो गया मेरे को 8000 का, ये मेरे को 8000 का नुकसान हो गया। सो ये नुकसान हो गया मतलब आप उसको क्या करोगे, कैपिटलाइज करोगे क्या? नहीं, आप उसको एक्सपेंस ऑफ करके पी एंड एल में डाल दोगे। तो स्टैंडर्ड क्या बोल रहा है, if any PP does not satisfy the recognition principle it can not be recognised in the financial statements, rather the same should be written off as an expense in P and L. यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बदले ऐसे लिखो, it can not be recognised as an recognised as asset, या फिर ऐसे लिखो, रुको एक minute, it can not be recognised as an asset in financial statements, it can be recognized as an expense in P and L, it can be recognized as an expense in P and L. बोलो क्लियर है क्या? क्लियर है क्या एवरीवन? नाउ अब आता है तीसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट क्या बोल रहा है आपको यहाँ पे? तीसरा पॉइंट क्या बोल रहा है यहाँ पे? मेजरमेंट प्रिंसिपल। मेजरमेंट प्रिंसिपल बोल रहा है कि अभी तक तुमने बोला कि चलो ये पीपीई तो है, पीपीई का डेफिनेशन देखा, फिर बोला उसको रिकॉग्नाइज करोगे या नहीं करोगे, आपने ये देखा। अब बोल रहा है कि अगर रिकॉग्नाइज करोगे, मतलब अगर ये पीपीई है और उसको तुम रिकॉग्नाइज करोगे तो एट व्हाट अमाउंट, किस अमाउंट पे रिकॉग्नाइज करोगे? At what amount is what we are going to discuss. The measurement principle का मतलब होता है at what amount are we going to recognise the PPE in the financial statements, किस अमाउंट पे रिकॉग्नाइज करोगे। सो, इसमें आता है आपका दो प्रिंसिपल, एक होता है इनिशियल मेजरमेंट, एक होता है सब्सिक्वेंट मेजरमेंट। इनिशियल मेजरमेंट का मतलब क्या होता है? Date of purchase, date of purchase, जिस दिन आपने असेट को परचेज किया उस दिन क्या वैल्यू पे इसको अकाउंट फॉर करोगे। सब्सिक्वेंट का मतलब subsequently over the life of the asset आपको इसको कैसे अकाउंटिंग करके चलोगे। जैसे मैं आपको इसको बताता हूं, मतलब समझो बात को, आपने यहां पे परचेज किया, परचेज किया असेट को हंड्रेड डॉलर, हंड्रेड रुपीज में, ठीक है। नाउ आप बोल रहे हो कि इसका लाइफ है फाइव ईयर्स, इसका लाइफ है फाइव ईयर्स, और आ, ये जो डिप्रिसिएशन चार्ज करता है ये चार्ज करता है स्ट्रेट लाइन मेथड के बेसिस पे, ओके ना, तो अब यहाँ पे क्या बोल रहा है आपका, तो ये जो 100 है आप इसको 5 इयर्स में डिप्रिसिएट करना होगा। कैसे करोगे? तो बोला जो 100 हुआ, जो ये 100 है, इस 100 को हम लोग बोलते हैं initial measurement. Now year and 1 पे क्या वैल्यू होगा बताओ, तो ईयर एंड 1 पे क्या वैल्यू होगा, तो 100 बाय 5 इस 20 का डिप्रिसिएशन चार्ज करोगे, सो 100 माइनस 20 इज 80, 20 अगेन, तो ईयर एंड 2 पे क्या हो जाएगा आपका 60, फिर क्या हो जाएगा 40, फिर क्या हो जाएगा 20 और फिर क्या हो जाएगा 0। तो अब स्टैंडर्ड क्या बोल रहा है आपका, यहाँ पे स्टैंडर्ड बोल रहा है कि ये जो 100 आपने रिकॉग्नाइज किया on the date of purchase, this is your initial measurement. Now जो अब फर्दर आपने ये वैल्यू जो रिकॉग्नाइज किया, this is your subsequent measurement. बोलो is that clear? Initial measurement और सबसीक्वेंट मेजरमेंट का मतलब क्लियर हुआ आपको? ओके, नाउ अब हम लोग को इनिशियल मेजरमेंट में स्टैंडर्ड क्या बोल रहा है कि जब भी आप इनिशियली असेट को रिकॉग्नाइज करोगे तो वो आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा at its cost, at its cost आपको कॉस्ट पे करना पड़ेगा। सर कॉस्ट का लॉजिक बताओ ना। चलो ठीक है मैं बताता हूं। आपने, आ, आपको एक लैपटॉप लेना था, चलो आपको एक मोबाइल फोन लेना था, लैपटॉप में इसलिए तो लैपटॉप ऑफिस पर्पस के लिए यूज होता है, इसलिए मैं एग्जांपल में लैपटॉप ज्यादा लूंगा, ठीक है। आपको एक लैपटॉप लेना था और लैपटॉप का अमेजन में प्राइस जो है, लिस्टेड प्राइस जो है, जो लिस्टेड प्राइस है लेट सपोज वो है आपका 70,000 रुपीज, लेकिन आपके पास कोई कूपन कोड अवेलेबल था, आपने वो कूपन कोड लगाया और आपको उसका 8,000 का डिस्काउंट मिल गया और आपने पे किया 62,000। बताओ आप लैपटॉप को किस वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे, 70,000 पे या 62,000 पे? कम ऑन टेल मी, आप लैपटॉप को किस वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे, 70 पे या 62 पे? लैपटॉप का प्राइस 70 था लेकिन आपको कोई कूपन कोड मिल गया जिसको आपने अप्लाई किया तो आपको 62 में लैपटॉप मिल गया, 8,000 का कूपन कोड मिल गया आपको। लैपटॉप को आप रिकॉग्नाइज करोगे 62 पे, वेरी गुड। वाई? बिकॉज आप कॉस्ट पे रिकॉग्नाइज करते हो, बिकॉज आप हमेशा ही अपने असेट्स को कॉस्ट पे रिकॉग्नाइज करते हो। Okay, so that's the meaning of cost. Now अब आता है कॉस्ट का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है, what exactly is the meaning of cost, what exactly is the components of cost. Cost में क्या-क्या चीज आता है, क्या-क्या चीज नहीं आता है, वो समझना बहुत जरूरी है। तो हम लोग वो समझेंगे बट एक ब्रेक के बाद। तो हम लोग ब्रेक लेते हैं 10 मिनट्स का, उसके बाद फिर हम लोग आगे क्लास को कंटिन्यू करेंगे। ओके, यहां तक आप लोगों को सब कुछ क्लियर है ना? जहां पे भी कहीं पे भी कुछ भी क्वेरी हो please without any hesitation class में मैसेज डालते जाओ मुझे आप लोग, ठीक है। चलो 10 मिनट्स का ब्रेक लेते हैं अब।
Okay, uh, let's resume guys, just a minute. Hello, okay, resume करें। Everyone back from break?
Okay. तो ब्रेक के पहले हमने ये पढ़ा था कि, अ, इन, अ, पीपी का मतलब क्या होता है। पीपी अगर वो पीपी का डेफिनेशन सेटिस्फाई करता है तो उसको हम लोग, अ, रिकॉग्नाइज करेंगे या नहीं करेंगे। अगर रिकॉग्नाइज करेंगे तो किस अमाउंट पे करेंगे, and that is called as measurement principle. Now in, uh, measurement principle हमने बताया था कि एक होता है इनिशियल मेजरमेंट, एक होता है सब्सिक्वेंट मेजरमेंट। इनिशियल मेजरमेंट में we recognise the asset at its cost. अब हमें पढ़ना है what exactly is the meaning of cost. तो आ जाओ। सो स्टैंडर्ड बोल रहा है कॉस्ट में आपको, स्टैंडर्ड बोल रहा है कॉस्ट में आपको, cost means, uh, purchase price, purchase price आपको परचेज करने के लिए जितना प्राइस देना पड़ा पहला तो वो आएगा परचेज प्राइस। अब आएगा यहाँ पे नॉन रिफंडेबल टैक्सेस या इंपोर्ट ड्यूटीज। अब ये क्या चीज होता है आओ समझते हैं। लेट सपोज आप कभी भी कोई भी परचेस, कोई भी प्रोडक्ट परचेस करते होगे, लेट सपोज आपने परचेस किया है एक लैपटॉप, आपने परचेस किया है एक लैपटॉप जिसका टोटल प्राइस आपने पे किया 62,000। अब यहां पे लिखा हुआ होता है इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस। देखा है ये वर्ड आपने कभी? कम ऑन टेल मी, देखा है आपने ये वर्ड कभी भी? राइट, इसमें इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस होता है ये चीज। कोई भी एमआरपी होता है ना तो वो इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस होता है। नाउ अब क्या हो रहा है इसमें, guys I am audible, can you please confirm, मैं ऑडिबल हूं ना? ठीक है। नाउ सो, uh, ये प्राइस है इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, जिसको हम लोग बोलते हैं एमआरपी, जिसपे आपने परचेज किया। सो आप बोल दिए कॉस्ट है आपका, लेकिन एक बात समझो, ये टैक्स कॉस्ट, टैक्स का क्या कॉन्सेप्ट है अब ये समझते हैं हम लोग। इस पे, इस पे लगता है जीएसटी, जीएसटी लगता है। अब आता है यहाँ पे जीएसटी लगा होगा 18% पे, तो यहाँ पे प्राइस हुआ एक्स, यहाँ पे प्राइस लगा होगा 0.18x और ये हो गया आपका 62,000। तो आप मुझे बताओगे प्राइस एक्स का क्या वैल्यू है, आप मुझे बताओगे एक्स का क्या वैल्यू होगा। सो 62,000 divided by 1.18 is equal to 52542। तो एक्स का वैल्यू होगा 52542 और इसका वैल्यू क्या होगा इंटू 0.18 इज, uh, 9458। इसका वैल्यू हो गया 9458। तो आपका एमआरपी हो गया 62,000। चलो अब मैं इसका समझाता हूं मतलब दो पर्सपेक्टिव से। लेट सपोज, लेट सपोज लक्ष्मी ने लक्ष्मी ने ये लैपटॉप खरीदा है। लक्ष्मी एक बात बताओ, आपका कॉस्ट कितना पड़ा लैपटॉप का? आपका, आपको कितना कॉस्ट पड़ा? 62,000 आपने पे किया, राइट। आपको क्या जीएसटी का वापस मिलेगा क्या? आपको जीएसटी रिफंड मिलेगा क्या? नहीं, आपका कॉस्ट हुआ 62,000। अब मैं बात करता हूं मैं अपने लिए, क्योंकि मैं जीएसटी रजिस्टर्ड हूं, तो अब पता क्या होगा, मैं जब लैपटॉप परचेस करूंगा तो मैं पे करूंगा 62,000, लेकिन मुझे इस 9458 का इनपुट क्रेडिट मिल जाएगा, राइट। इनपुट क्रेडिट बोलते हैं ना जीएसटी में आप पढ़ते हो तो इनपुट क्रेडिट मिल जाएगा। कितना का? 9458 का मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। तो मुझे नेट कॉस्ट कितना पड़ा बताना जरा सा, 52542, 52542 मुझे नेट कॉस्ट पड़ा, क्योंकि मैंने ये लैपटॉप अपने बिजनेस पर्पस के लिए लिया था। तो, आ, ये हो गया बेसिकली बिजनेस पर्पस तो दोनों का ही अज्यूम कर रहा हूं, बिजनेस पर्पस ही है, बट बेसिकली मैं यहां भी बोलना चाह रहा हूं ये जीएसटी रजिस्टर्ड नहीं था, ये जीएसटी रजिस्टर्ड है, तो मुझे क्रेडिट मिल गया। तो दोनों के लिए कॉस्ट अलग-अलग हो गया, दोनों के लिए नेट कॉस्ट अलग-अलग हो गया। क्यों? क्योंकि यहां पे आपका जीएसटी जो था वो नॉन रिफंडेबल था और यहां पे मेरे लिए जीएसटी क्या था? रिफंडेबल था। जीएसटी मेरे लिए रिफंडेबल था। तो जब जीएसटी नॉन रिफंडेबल बनता है तो वो कॉस्ट का हिस्सा बन जाता है। Is that clear everyone? Is that clear everyone? तो मैं वही बोलना चाह रहा हूं कि जब जीएसटी नॉन रिफंडेबल होता है तो वो कॉस्ट का हिस्सा बन जाता है। Finance cost under deferred payment terms, तो इसको एक बार हम लोग होल्ड पे रखेंगे, ये वाला पढ़ेंगे बट इसको एक बार अभी होल्ड पे रखते हैं। फिर क्या बोल रहा है, सॉरी ये नहीं, इसको होल्ड पे रखते हैं फाइनेंस कॉस्ट को। फिर बोल रहा है फाइनेंस कॉस्ट अंडर इंडेक्स 23, इसको भी एक बार होल्ड पे रखो। ये दोनों पॉइंट को हम लोग होल्ड पे रखेंगे, एक बार डिस्कस करेंगे बट अभी एक बार होल्ड पे रखें। अब आता है यहाँ पे एनी डायरेक्टली अट्रीब्यूटेबल कॉस्ट्स, इसका मतलब क्या हो रहा है? बोला ऐसा कोई भी खर्चा जो पर्टिकुलरली इस असेट के लिए ही हुआ हो, to bring that asset in the location and condition intended by the management. Management उस असेट को कहां पे यूज करना चाहती है, किस तरह यूज करना चाहती है, तो जिस जहां पे यूज करना चाहती है वहां तक लाने का खर्चा कैपिटलाइज होगा। जिस तरह यूज करना चाहती है उस तरह बनाने के लिए जो खर्चा लगेगा वो भी कैपिटलाइज होगा। बोला any expenditure incurred to bring the asset in the location intended by the management, कौन से लोकेशन पे मैनेजमेंट इस असेट को यूज करना चाहती है, and condition intended by the management. Sir ये तो थियोरेटिकल होगा, थोड़ा प्रैक्टिकल बताओ ना इसका मतलब क्या होता है। तो समझो बात को, प्रैक्टिकल क्या होता है।
आपने परचेस किया एक, अ, एयर कंडीशनर, आपने परचेस किया एयर कंडीशनर, तो जब एयर कंडीशनर आपने परचेस किया, क्या आप शॉपकीपर के दुकान पे ही यूज कर लोगे उसको? नहीं, आप उसको अपने ऑफिस पे लेके आओगे, आप उसको अपने ऑफिस पे लेके आओगे। जैसे ही आप ऑफिस पे लेके आए तो लाने का खर्चा लगेगा, transport cost, transport cost that is an expense incurred to bring the asset to the location intended by the management. Now AC का बॉक्स आ गया आपके घर पे, तो जैसे ही ऑफिस एसी का बॉक्स घर पे आ गया, क्या आप उसको यूज करना स्टार्ट कर सकते हो? बताओ तो नहीं। That has to be installed, that has to be installed, उसको इंस्टॉल करवाना पड़ेगा। तो इंस्टॉलेशन के लिए अलग से बंदा आएगा, वो इंस्टॉल करेगा। सो वो इंस्टॉलेशन का जो खर्चा लगा वो भी कैपिटलाइज होगा। Why? Because it is incurred to bring the asset in the condition intended by the management. क्योंकि एसी अगर सिर्फ अपने बॉक्स में पड़ा हुआ है तो it will not have a cooling effect, it will not have a cooling effect, right? उसको इंस्टॉल कराना पड़ेगा। So any expenditure incurred to bring the asset in the location and condition intended by the management will be capitalized. Is that clear everyone? बोलो यार, क्लियर है? Very good. सो ये हो गया डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट, ये हो गया डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट। अब आता है यहां पे एक पॉइंट, बोला डिस्काउंट्स ना बच्चों दो तरह का होता है, डिस्काउंट दो तरह का होता है, एक होता है आपका ट्रेड डिस्काउंट और एक होता है आपका कैश डिस्काउंट, और एक होता है आपका कैश डिस्काउंट। ना ट्रेड डिस्काउंट क्या होता है? टू प्रमोट सेल्स, एंटिटी देती है कि सेल्स ज्यादा हो इसलिए ट्रेड डिस्काउंट देती है। कैश डिस्काउंट क्या होता है? कैश डिस्काउंट क्या होता है? To promote early payment is called as cash discount, is called as cash discount. Now बोला ट्रेड डिस्काउंट अगर आपको मिला है, अगर आपको कोई ट्रेड डिस्काउंट मिला है, बोला adjust it to the cost of asset.
लेकिन अगर आपको कोई कैश डिस्काउंट मिला है तो बोला इसको आप पी एंड एल में भेज देना। वाई, अब आता है क्वेश्चन वाई। तो स्टैंडर्ड बोल रहा है कि आपने जो, आपको जो ट्रेड डिस्काउंट मिला है ना, वो आपके परचेज के कारण मिला है, क्योंकि आपने हो सकता है बहुत वॉल्यूम परचेज किया होगा, बहुत ज्यादा परचेज किया होगा, इसलिए आपको ये ट्रेड डिस्काउंट मिला है, ठीक है। तो ये आपको एडजस्ट कर लेना चाहिए। लेकिन कैश डिस्काउंट आपके परचेज के कारण नहीं मिला है। Cash discount you have got because you have paid the payment early, you have paid before time, that's why you have got cash discount, that's why you have got cash discount. Okay, तो ये कैश डिस्काउंट को बोला इसको एडजस्ट नहीं करने देंगे, इसको एडजस्ट नहीं करने देंगे, इसको एडजस्ट हम लोग नहीं करने देंगे। तो ये वाला अगर आपको कैश डिस्काउंट कुछ मिलता है तो बोला ये वाला पी एंड एल में भेज देना डायरेक्टली, ये वाला कॉस्ट से एडजस्ट नहीं होगा। मैं यहां पे लिख देता हूं adjust it to cost of asset, copy paste, नहीं, ये कॉस्ट से एडजस्ट नहीं हो सकता है, ये कॉस्ट से एडजस्ट नहीं हो सकता है। Is that clear to everyone? ठीक है, एक दो कॉन्सेप्ट और पढ़ेंगे फिर हम लोग क्वेश्चन पे भी जाएंगे, डोंट वरी, बट एक दो कॉन्सेप्ट पहले हमें पढ़ लेना चाहिए, फिर क्वेश्चन पे जाएंगे तो माइट भी आप अच्छे से उस चीज को समझ पाओगे। ना आप क्या बोल रहा है, हमने पढ़ाया आपको डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट। अब डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट में आपके कुछ कुछ और पॉइंट्स हैं जो स्टैंडर्ड ने दिए हैं या आपके क्वेश्चन में भी हैं, तो मैंने उस सबका एक पॉइंट बना के यहाँ पे लिखा है, हम लोग उसको भी डिस्कस करते हैं पहले। बट यहाँ पे आ जाओ, ये वाला पॉइंट को एक बार आप पढ़ लो। कैश डिस्काउंट कभी कभी आपके बुक में इसको यूज करेगा settlement discount should not be adjusted with cost of asset, rather the same should be recognized as an other income in P and L. Clear है? आपको मैंने लॉजिक बताया था, क्योंकि ये आपके अर्ली पेमेंट के लिए मिला है, आपके परचेज के लिए आपको नहीं मिला है। क्योंकि लेट सपोज मैंने एक साथ 100 मोबाइल ले लिया तो मेरे को डेफिनेटली डिस्काउंट बोलूंगा ना कि भाई देख मैं तेरे से 100 फोन लिया है तो मेरे को डिस्काउंट दे, मैं मेरे को डिस्काउंट दे। इट्स हम लोग में है ना वो चीज कि भाई तेरे से इतना सामान लिया डिस्काउंट नहीं देगा मेरे को, तो डिस्काउंट देगा ना। तो वो जो डिस्काउंट हुआ उसको बोलते हैं ट्रेड डिस्काउंट, उसको बोलते हैं ट्रेड डिस्काउंट, ठीक है। अब मैंने 100 कॉपीज परचेस कर लिया, 100 मोबाइल फोन परचेस कर लिया, उसको मैं बोला तेरे को पेमेंट जो है ना मैं तुझे एक महीने के बाद करूंगा, लेकिन वो बोला कि अगर तू अभी पेमेंट कर देगा ना मैं तुझे 5% का और डिस्काउंट दूंगा। इसको बोलते हैं कैश डिस्काउंट। ये पेमेंट ये क्यों दे रहा है discount? This is a financing component, this is a financing component. Finance component P and L जाता है, फाइनेंस कंपोनेंट हमेशा ही पी एंड एल जाता है। और ये बात हम लोग और समझेंगे डेप्थ में फाइनेंस कंपोनेंट का, जब हम लोग पढ़ेंगे डेफर्ड पेमेंट्स वाला पॉइंट पढ़ेंगे ना, तो हम लोग ये आप इसको और क्लैरिटी आएगा आपको कि हम लोग फाइनेंस कंपोनेंट को पी एंड एल में क्यों भेजते हैं। एक बार के लिए आप यहाँ पे समझ लो कि कैश डिस्काउंट पी एंड एल में जाता है बिकॉज ये फाइनेंसिंग कंपोनेंट है। आप इतना सा बात समझ लो यहाँ पे।
फाइनेंस कंपोनेंट क्यों पीएनएल में जाता है वो हम लोग डेफर्ड कंसिडरेशन में, डेफर्ड पेमेंट्स वाले में और पढ़ेंगे। ट्रेड डिस्काउंट क्योंकि ये डायरेक्टली परचेज से लिंक्ड है इसलिए ये कॉस्ट से एडजस्ट हो जाता है। नाउ अब आते हैं डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट में। तो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट का कुछ कुछ इंक्लूजन्स या एक्सक्लूजन्स आपका दिया हुआ है, हमें वो पढ़ना जरूरी है। अब पहला आता है आपका एम्प्लॉय बेनिफिट का कॉस्ट। अब एक बात बताओ, एम्प्लॉय बेनिफिट कॉस्ट में, एम्प्लॉय बेनिफिट कॉस्ट में अगर हम कोई बिल्डिंग बना रहे हैं, मैं कोई प्रॉपर्टी बना रहा हूं, ठीक है, अब प्रॉपर्टी में डेफिनेटली मुझे लेबर्स चाहिए होंगे, तो लेबर्स हैं जो दिन रात मेहनत करके प्रॉपर्टी बना रहे हैं, तो उन्होंने अब लेबर्स को पता है क्या हम लोग देते हैं, लेबर्स को हम लोग डेली वेजेस देते हैं, एक दिन काम किया वेजेस ले, एक दिन काम किया वेजेस ले, या फिर हो सकता है मंथली सैलरी देते हो। तो अगर हम लोग एम्प्लॉइज को, जो, आ, जो वर्कर्स हैं, एम्प्लॉइज हैं, जो मेरा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में हेल्प कर रहे हैं, जो बना रहे हैं, उनको अगर मैं कोई सैलरी दे रहा हूं तो क्या वो कैपिटलाइज होगा? जी हाँ। सो मटेरियल कैपिटलाइज होता है, लेबर भी कैपिटल, लेबर भी कैपिटलाइज होता है, राइट, लेबर कॉस्ट भी कैपिटलाइज होता है। लेकिन समझो बात को, मैंने ना कोई एक मशीन परचेज किया, मैंने एक मशीन परचेज किया, उस मशीन को परचेज करके मैं अपने सारे एम्प्लॉइज को ट्रेनिंग दे रहा हूं कि उस मशीन को कैसे यूज करना चाहिए। अब जो मैं अपने सारे एम्प्लॉइज को ट्रेनिंग दिलवाया तो उस ट्रेनिंग का खर्चा लग गया मेरा कुछ, स्टाफ ट्रेनिंग कॉस्ट, क्या ये कैपिटलाइज होगा? कम ऑन टेल मी, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? आपके हिसाब से क्या ये स्टाफ ट्रेनिंग कॉस्ट कैपिटलाइज होना चाहिए? अगर हां तो क्यों, अगर ना तो क्यों? वृंदा बोल रही है एक्सपेंस होगा, बताओ क्यों, why, why expense of? Because point यहां पे ये है, everyone listen to me properly, employees को मैंने ट्रेनिंग दे दिया, ठीक है, हमने एम्प्लॉइज को ट्रेनिंग दे दिया, डेफिनेटली मेरे को उससे इकोनॉमिक बेनिफिट्स आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि मैंने जो एम्प्लॉय को बेनिफिट्स, एम्प्लॉय को जो मैंने ट्रेनिंग दिया, वो ट्रेनिंग लेके दूसरे दिन ही बोल रहा है कि tata bye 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 bye, right? मतलब क्या हो गया, वो छोड़ के चल दिया मेरे को। Can I control these economic benefits? Can I control these economic benefits? बोलो नो, वो तो चल देगा, उसको ट्रेनिंग दिया वो तो चल देगा। So I don't control the employees, hence I don't have a control over the economic benefits given, given by the employees. So इसको हम लोग कैपिटलाइज नहीं कर सकते हैं, इसलिए staff training cost goes to P and L, staff training cost goes to P and L. अब आप बोलोगे सर तो फिर आपने जो लेबर्स को पैसा दिया वो क्यों किया, उसको कैपिटलाइज क्यों किया? क्योंकि उसका बेनिफिट तो मेरे को मिल गया ना, लेबर से बेनिफिट मेरे को क्या मिला, कंस्ट्रक्शन का, तो उसने कंस्ट्रक्ट किया, मैंने उसको पैसा दिया, तो उसका बेनिफिट मेरे को मिल गया।
इसलिए मैंने उसको कैपिटलाइज कर दिया, इसलिए उसको मैंने कैपिटलाइज कर दिया। अब बिल्डिंग पे मेरा कंट्रोल है, अब बिल्डिंग पे मेरा कंट्रोल है, बिल्डिंग से मेरे को इकोनॉमिक बेनिफिट्स आते रहेगा, बिल्डिंग से मेरे को इकोनॉमिक बेनिफिट्स आते रहेगा, इसलिए मैंने उसको कैपिटलाइज कर दिया। Are you understanding the difference? So यहां पे हो गया आपका एम्प्लॉय बेनिफिट कॉस्ट और यहां पे हो गया आपका staff training cost. Staff training cost आपका यहां पे लिख दो स्टाफ ट्रेनिंग कॉस्ट, कैपिटलाइज नहीं होगा, ठीक है। कॉस्ट ऑफ साइट प्रिपरेशन, जहां पे आप असेट को ला के लोकेट करोगे उस साइट को प्रिपेयर करने कुछ खर्चा, उसको बोलते हैं कॉस्ट ऑफ साइट प्रिपरेशन, वो भी कैपिटलाइज होता है। Initial delivery and handling cost capitalise होता है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट कैपिटलाइज होता है, professional fees which are directly attributable capitalise होगा। कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग, अब क्या होता है, बड़ी बड़ी मशीनरीज को हम लोग जब भी अपने फैक्ट्री में लाते हैं ना, तो हम लोग उसको पहले टेस्ट करते हैं, हम लोग उसको पहले टेस्ट करते हैं कि, अ, अदर अदर मशीन्स के साथ ये मशीन मेरा कॉम्पैटिबल है या नहीं, ये मेरा प्रोडक्ट मेरे डिजायर्ड शेप में बना के देगा या नहीं, तो इसको हम लोग टेस्ट करते हैं। तो बोला टेस्टिंग का जो भी खर्चा लगा कैपिटलाइज होगा, टेस्टिंग का जो भी खर्चा लगा कैपिटलाइज होगा। अब पॉइंट यहां पे ये आता है कि टेस्टिंग में जो खर्चा लगा वो तो कैपिटलाइज होगा, लेकिन लेट सपोज, लेट सपोज आईटीसी ने, आईटीसी बनाती है एक बिस्किट कॉल्ड सनफीस्ट बिस्किट, ठीक है ना। अब क्या हुआ, एक मशीन है, अ, जो सनफीस्ट बिस्किट बनाता है, तो आईटीसी ने वो मशीन परचेज किया सनफीस्ट बिस्किट बनाने के लिए। तो जब टेस्ट रन ले रहा था तो उसमें से सनफीस्ट बिस्किट बन के आया। एक बात बताओ, क्या उस सनफीस्ट बिस्किट को हम लोग फेंक देंगे क्योंकि ये तो टेस्टिंग में बना है? टेल मी, क्या इस सनफीस्ट बिस्किट्स को हम लोग फेंक दें? नहीं, डेफिनेटली नॉट, राइट। तो उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको हम लोग मार्केट में सेल कर देंगे। तो स्टैंडर्ड यहां पे क्या बोल रहा है, क्योंकि टेस्टिंग कॉस्ट कैपिटलाइज हो रहा है, क्योंकि टेस्टिंग कॉस्ट कैपिटलाइज हो रहा है, इसलिए टेस्टिंग से जो आउटपुट बना उसको बेचने से जो पैसा आया वो भी कॉस्ट में एडजस्ट होगा। आप समझ रहे हो मेरी बात को? Cost of testing, whether the asset is working properly, तो ये कैपिटलाइज होगा, इंक्लूड्स मतलब कैपिटलाइज होगा, but after deducting the proceeds from sale of any product produced during the testing period. Is that clear everyone? बोला any other directly attributable overheads. अब ओवरहेड्स में आपको एक बात बहुत ध्यान रखना पड़ेगा बच्चों, अगर क्वेश्चन में आपको ओवरहेड्स दिया हुआ है, अगर क्वेश्चन में आपको ओवरहेड्स दिया हुआ है और क्वेश्चन क्लियरली बोल दिया है डायरेक्टली अट्रीब्यूटेबल है ओवरहेड्स, क्वेश्चन बोल रहा है कि ये ओवरहेड्स डायरेक्टली अट्रीब्यूटेबल है, तो ये आप कैपिटलाइज करोगे।
to cost. अगर क्वेश्चन बोल रहा है एलोकेटेड है, एलोकेटेड है या जनरल है या एडमिन है, तो वो इसको आप पी एंड एल में भेजोगे, इसको आप पी एंड एल में भेजोगे। जब तक डायरेक्टली अट्रीब्यूटेबल ना हो ओवरहेड्स, ये कैपिटलाइज नहीं होगा। जैसे इसका एग्जांपल आप यहां पे देखो, other directly attributable overheads capitalise होता है, और यहां पे फिर आपको देखा होगा एडमिन और जनरल एलोकेटेड ओवरहेड कॉस्ट्स, ये एक्सक्लूड है, मतलब ये पी एंड एल में जाता है। ये कहां जाएगा? एक्सक्लूड्स जो भी है ना, ये एक्सक्लूड जो भी है ना, ये कहां जाता है? पी एंड एल में जाता है। ये एक्सक्लूड जो भी है ये सारा पी एंड एल में जाता है। Is that clear everyone? मुझे बताओ ना, क्लियर है क्या? ओके, तो ये हो गया और ये भी हो गया, ये भी हो गया। Now cost of conducting business in a new location और a new class of customer. बोला न्यू का, न्यू लोकेशन पे हम लोग अपना बिजनेस खोल रहे हैं या न्यू क्लास ऑफ कस्टमर को हम लोग पिच कर रहे हैं, those are like advertisement cost, उसको हम लोग कैपिटलाइज नहीं करते हैं, उसको हम लोग पी एंड एल में भेजते हैं। Incurred in introducing a new product और सर्विस, अगेन ये एडवर्टीजमेंट कॉस्ट है, इसको हम लोग कैपिटलाइज नहीं करते, इसको पी एंड एल में भेजते हैं। ओपनिंग अ न्यू फैसिलिटी, अगर हमने कोई इनॉग्रेशन किया, पूजा सेरेमनी किया, ठीक है, तो वो सब भी बोला सारा पी एंड एल में जाता है। Now cost incurred when item is capable of being operated in a manner, अच्छा ठीक है, इस पॉइंट को रोको। नाउ अब ये तीनों मैंने बताया एडवर्टीजमेंट कॉस्ट पी एंड एल में जाता है, क्यों? एक बात बताओ, आपने एडवर्टीजमेंट किया अपने प्रोडक्ट का, जरूरी है कि उससे प्रोडक्ट आपका सेल हो जाएगा? बताओ, जरूरी है क्या उससे आपका प्रोडक्ट सेल हो जाएगा? Come on tell me. आपने एडवर्टीजमेंट का कॉस्ट इनकर किया, जरूरी है क्या आपका प्रोडक्ट सेल हो जाएगा? No, not necessarily, not necessarily, right. तो इसलिए बोला गया वहां पे कि एडवर्टीजमेंट कॉस्ट को हम लोग कंट्रोल नहीं करते हैं, because it can give me economic benefits, it might not give me economic benefits. So इसलिए एडवर्टीजमेंट कॉस्ट को हम लोग पी एंड एल में भेज देते हैं। तो एडवर्टीजमेंट कॉस्ट पी एंड एल में जाता है। अब बोला गया कि आपका असेट, आपने यहां पे असेट को परचेस किया, यहां पे आपने असेट को परचेस किया, ठीक है, और यहां पे बोला, यहां पे asset is in the location and condition intended by the management. बोला यहां से यहां तक लाने में जो भी खर्चा लगा सारा कैपिटलाइज होगा, चाहे वो परचेज का कॉस्ट हो, ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट हो, इंस्टॉलेशन का कॉस्ट हो, साइट प्रिपरेशन का कॉस्ट हो, डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल ओवरहेड्स हो, या जो भी हो, सारा कैपिटलाइज होगा। लेकिन इसके बाद कोई भी खर्चा कैपिटलाइज नहीं होगा।
इसके बाद कोई भी खर्चा कैपिटलाइज नहीं होगा। ये बन जाएगा आपका इनिशियल मेजरमेंट का डेट और इसके बाद बन जाएगा आपका सब्सिक्वेंट मेजरमेंट का डेट। आप असेट को डेप्रिसिएट करोगे, अब आपके असेट में कोई भी कैपिटलाइजेशन नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट बोल रहा है, ये वाला बात, cost incurred while an item is capable of being operated in a manner intended by the management. Now initial operating loss, आपने एसेट को परचेज किया, अब उससे लॉस हो रहा है, तो क्या आप उसको कैपिटलाइज करोगे? नहीं, लॉस पीएनएल में जाता है। कॉस्ट ऑफ रीलोकेटिंग और रीऑर्गेनाइजिंग, एक बात बताओ ना, मैंने एसी लिया था तो एसी को जो ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट था कैपिटलाइज किया, लेकिन अब पता है मैं अपना स्टूडियो को शिफ्ट कर रहा हूं, तो जो यहाँ से अब नए स्टूडियो में ले जाने का जो खर्चा होगा उसका जो कॉस्ट लगा, क्या उसको मैं एयर कंडीशनर में ऐड करूँगा कॉस्ट को? बताओ तो, will I add that? No, no, right, उसको ऐड नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि AC is already in the condition of being operated in a manner entity wants to operate it. चुप, सीरी बीच में एक्टिव हो जाती है तो उसको मैंने चुप कर दिया। मुझे बताओ यहाँ तक आप लोगों को सब कुछ क्लियर है? बोलो यार, एवरीथिंग क्लियर? सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं आपको? Very good. अब आपको लग नहीं रहा है यहाँ पे सर बहुत थियरी हो गया, क्वेश्चंस कराओ ना, बहुत थियरी हो गया आज के लिए, राइट? क्वेश्चंस करना है क्या? चलो अब करते हैं एक दो क्वेश्चन करते हैं सॉल्व, फिर एक थ्योरी करेंगे, फिर एक क्वेश्चन करेंगे हम लोग आज, फिर आज के लिए डन हो जाएँगे। क्वेश्चन बैंक में आ जाते हैं हम लोग पीपी के। आ जाओ क्वेश्चन बैंक में, क्या बोल रहा है क्वेश्चन पढ़ो। Question number one, on first April two zero X one X Y Z limited acquired a machine. First April date को हाईलाइट करो, first April two zero X one X Y Z limited acquired machine under the following terms. List price इतना है, ये इतना, ये इतना, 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 इतना। चलो मुझे बताओ क्या होगा इसका आंसर, एट व्हाट कॉस्ट। ये आपका क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन है, एट व्हाट कॉस्ट। आपके पास समय है सिर्फ और सिर्फ तीन मिनट का, तीन मिनट नहीं दो मिनट का, अभी हो रहा है नौ, नौ बज के दो मिनट का समय है आपके पास। मुझे इसका अमाउंट बताओ। सो, हमारा स्ट्रक्चर ऐसा ही रहेगा क्लास का, मैं आपको पहले दूँगा सॉल्व करने, फिर मैं बताऊँगा अपना आंसर, फिर मैं डिस्कस करूँगा।
कम ऑन गाइस, बताओ क्या होगा। बड़ा इजी सा क्वेश्चन है यार ये तो। प्रकाश का आंसर आ गया है 89। व्हाट अबाउट अदर्स? चलो डिस्कस करते हैं, आपका टाइम हो गया है अब। क्या बोल रहा है? लिस्ट प्राइस है इतना, पहले देखो आपने पे कितना किया है बताओ तो। प्राइस था कितना, 80 लैक्स। फिर आपको बोला इसमें मिला आपको, अ, ट्रेड डिस्काउंट, ट्रेड डिस्काउंट मिला आपको, बताओ कितना का ट्रेड डिस्काउंट मिला है, 10% द इनिशियल लिस्ट प्राइस, तो 10% कितना हो गया 8, आपने एक को इतना डिस्काउंट मिला। Now settlement discount of 5% the payment of the machine was received. मुझे बताओ सेटलमेंट डिस्काउंट को क्या हम लोग कंसीडर करेंगे क्या कॉस्ट निकालने में? सेटलमेंट डिस्काउंट को क्या हम लोग कंसीडर करेंगे क्या कॉस्ट निकालने में? नहीं, राइट। तो सेटलमेंट डिस्काउंट जो भी अगर आपको मिला होगा वो जाएगा पी एंड एल में, इसको हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है। ट्रेड डिस्काउंट आ गया आपका इतना। फिर बोल रहा है इंपोर्ट ड्यूटी कितना है, 5 लाख। डिलीवरी फीस कितना है, डिलीवरी का फीस कितना है, 1 लाख। फिर, अ, इंस्टॉलेशन का कितना लगा आपका, इंस्टॉलेशन का लगा आपका 10 लाख। फिर आपका टेस्टिंग का कितना लगा, टेस्टिंग का लगा आपका 4 लाख। तो टोटल, अ, ये फिर क्या है, purchase of a 5 year maintenance contract with the vendor. आपने मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट वेंडर से परचेज किया है 5 साल का, उसके लिए आपको लगा 7 लैक्स। एक बात बताओ, ये जो 5 ईयर का मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट वेंडर के लिए क्या है, ये क्या असेट है क्या ये, आ, ये वाला असेट है मशीन का है, राइट? ये आप बोल सकते हो कि ये मशीन का है, लेकिन ये मशीन के साथ कैपिटलाइज नहीं हो सकता है क्योंकि आपने ये मशीन के लिए एक सर्विस कॉन्ट्रैक्ट लिया है, राइट? तो इसका ट्रीटमेंट सेपरेटली होगा। तो आप जब मशीन कैपिटलाइज करोगे वो इतना पे कैपिटलाइज करोगे, कितना होगा बताओ तो? 80 minus 8 plus, uh, 6 plus 10 plus 4 is 92 पे आप मशीन को कैपिटलाइज करोगे, 92 पे आप मशीन को कैपिटलाइज करोगे। तो आप पूछोगे सर इसका ट्रीटमेंट क्या होगा? सो इसको आप रिकॉर्ड करोगे एज प्रीपेड एक्सपेंस, इसको आप रिकॉर्ड करोगे as prepaid expense which you will amortize, which you will expense off, which you will expense off over कितना 5 year period, over 5 years, which you will expense off over 5 years. So this is the treatment, this is the treatment. मुझे बताओ क्वेश्चन क्लियर है वाला? क्वेश्चन नंबर 1 क्लियर है आपको? Very good. नाउ फिर आता है आपका क्वेश्चन बैंक यहाँ पे। चलो क्वेश्चन नंबर एक क्वेश्चन हुआ और क्वेश्चन करें, ये भी क्वेश्चन करते हैं। चलो आप बताओ इसका, देखो मैंने आपको हिंट दिया ना, अब एक क्वेश्चन आप खुद से करो, एक क्वेश्चन खुद से करो, क्वेश्चन नंबर 2 आप खुद से करो फटाफट, क्वेश्चन नंबर 2 खुद से करो तो फटाफट, एकदम फटाफट सॉल्व करो, एकदम फटाफट। बताओ तो कितना कैपिटलाइज होगा, cost that can be capitalised बताओ कितना होगा। कॉस्ट ऑफ प्लांट कैपिटलाइज होगा, डिलीवरी एंड हैंडलिंग कैपिटलाइज होगा, cost of site preparation capitalise होगा, कंसल्टेंट्स मतलब प्रोफेशनल फीस फॉर एक्विजिशन मतलब डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कैपिटलाइज होगा, interest charges paid to supplier for deferred payment, deferred payment मैंने अभी डेफर्ड क्रेडिट पढ़ाया नहीं है लेकिन इसको आप कैपिटलाइज नहीं करते हो। नाउ ये वाला पॉइंट मैंने पढ़ाया नहीं है आपको, present value of the estimated dismantling cost मैंने नहीं पढ़ाया, बट इसको हम लोग कैपिटलाइज करते हैं, ऑपरेटिंग लॉस को कैपिटलाइज नहीं करते हैं हम लोग। सो बताओ तो कितना हो रहा है, uh, 25 plus 2 27, 27 plus 6 33, 33 plus 7 40, 40 plus 3 is 43, 43 lakhs होगा इसका आंसर।
43 लैक्स, 43 लैक्स। तो अब मुझे आपको पढ़ाना है दो बात, अब मुझे आपको पढ़ाना है दो बात कि ये पढ़ाना है कि आपको दो बात, पहला पढ़ाना है मुझे आपको डेफर्ड पेमेंट वाला और दूसरा पढ़ाना है मुझे आपको present value of decommissioning cost पढ़ाना है। ये दो चीज पढ़ाना है मुझे अब आपको, ठीक है। तो आ जाओ अपने नोट्स पे वापस से, हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं डेफर्ड पेमेंट और डिसमेंटलिंग का खर्चा क्या होता है, ये दोनों के बारे में पढ़ते हैं। अब मुझे पहले आपके साथ लेता हूं cost of, uh, dismantling, decommissioning and restoration का खर्चा लेता हूं आपके साथ पहले मैं। कॉस्ट ऑफ, समझो बात को। अब इसमें आपको क्या बोलता है, समझो बात को, जो बहुत बड़े बड़े असेट्स होते हैं, like for example oil rig, like for example oil rig, आपने ऑयल रिग देखा है क्या कभी? ऑयल रिग देखा है किसी ने? सो ऑयल रिग क्या होता है, एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा मशीन होता है जो, अ, समुद्र में, समुद्र मतलब सी, ओशन, उसमें इंस्टॉल किया जाता है, जो सी बेड से, सी बेड से पेट्रोलियम को एक्सट्रैक्ट करता है, ठीक है। रिलायंस एक कंपनी है जो ये काम करती है, रिलायंस भी एक कंपनी है जो ये काम करती है। अ, रिलायंस के बहुत सारे ऑयल रिग्स हैं जो इंडियन ओशन में, अ, अरेबियन सी में इंस्टॉल्ड हैं for extracting the petroleum from sea bed. Now अब समझो बात को यहाँ पे, तो एक बात समझो, पहले बताओ अरेबियन सी जो, अ, जो मुंबई के पास जो अरेबियन सी है, क्या ये एक बात बताओ मुझे, इंडिया के प्रो-, क्या ये मुकेश भाई अंबानी की प्रॉपर्टी है? बताओ ना, क्या ये मुकेश भाई अंबानी की प्रॉपर्टी है? Definitely not, definitely not, right. तो अब मुझे ये बात बताओ, क्या मुकेश भाई अंबानी जाके, अ, अरेबियन सी जो इंडियन ओशन में है यहाँ पे अपने इंडिया के पा-, अ, मुंबई के पास, उसमें से जाके पेट्रोलियम एक्सट्रैक्ट कर देगा अपने मर्जी से? नहीं, उनको चाहिए होगा मोदी जी का अप्रूवल, उनको चाहिए होगा मोदी जी का अप्रूवल। अब मुकेश भाई अंबानी गए मोदी जी के पास कि मोदी जी, मोदी जी इस, आ, मुझे ना एक ऑयल रिग इंस्टॉल करना है, आ, इंडियन ओशन में, तो आप मेरे को उसका अप्रूवल दे दीजिए। तो मोदी जी उसका डॉक्यूमेंट्स देख रहे थे सारा, तो मोदी जी जब डॉक्यूमेंट्स देख रहे थे ना, तो उसमें डॉ-, मोदी जी को पता चला कि, आ, ये जो ऑयल रिग है, ये जो ऑयल रिग है, आपको रिलेट कर पाओ एग्जांपल से तो मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, रुको।
ऑयल रिग्स क्या होता है, ऑयल रिग्स देख लो पहले, इमेजेस देखो, ये सब है ऑयल रिग्स। आपने देखा भी होगा मूवीज में, बहुत देखा होगा, राइट। ये है ऑयल रिग। ये क्या करता है ना, समुद्र के सी बेड से पेट्रोलियम एक्सट्रैक्ट करता है। ये सी बेड से पेट्रोलियम एक्सट्रैक्ट करता है। ओके नाउ तो आ, मोदी जी जब डॉक्यूमेंट्स देख रहे थे मुकेश अंबानी का, तो मोदी जी को क्या पता चला कि आ, अगर, और एक ऑयल रिग का लाइफ पता है बच्चों कम से कम भी तीस साल होता है, थर्टी इयर्स। तो अगर एक जगह से थर्टी इयर्स तक आप पेट्रोलियम एक्सट्रैक्ट करते रहोगे तो डोंट यू थिंक वो आ, वो एरिया पूरा डिटोरिएट हो जाएगा, क्वालिटी लो हो जाएगा उस एरिया का। वहां पे नेचुरल नेचुरल जो भी ऑर्गेनिक जो भी प्लांट्स थे या एनिमल्स थे वो सब वहां से चल जाएंगे दूर, बोलो, राइट। तो नेचर को डेफिनेटली उससे इम्बैलेंस होगा। तो मोदी जी बोले कि देखो अंबानी, हम आपको ये अप्रूवल नहीं दे सकते क्योंकि अगर आप एक जगह से थर्टी इयर्स तक पेट्रोल वो एक्सट्रैक्ट करोगे तो जब आप थर्टी इयर्स के बाद उस वहां से हटाओगे उस ऑयल रिग को, तो वो एरिया पूरा खराब हो चुका होगा, तो हम लोग आपको इसका अप्रूवल नहीं दे सकते हैं। तो अंबानी क्या बोले यहाँ पे, अंबानी जी क्या बोल रहे हैं कि आ, सर हम समझ रहे हैं आपकी बातों को यहाँ पे, तो मैं क्या करूंगा कि जब थर्टी इयर्स के बाद यहां से इस हम ऑयल रिग को मैं हटाऊंगा ना, तो मैं इस एरिया को रीस्टोर कर दूंगा, मतलब जैसे पहले था वैसे रीस्टोर करवा दूंगा इसको। तो मोदी जी बोले ऐसा पॉसिबल है? तो मुकेश भाई अंबानी बोले हाँ हाँ सर ऐसा पॉसिबल है, मैं करवा दूंगा। तब मोदी जी बोले अच्छा ऐसी बात है तो चलो ठीक है मैं आपको अप्रूवल देता हूं, लेकिन आप ये मेरे को राइटिंग में लिख के दो कि आप उसको एरिया को रीस्टोर कराओगे। अब मेरा आपसे क्वेश्चन है, अगर मुकेश भाई अंबानी ने मोदी जी को ये लिख के नहीं दिया कि मैं उस एरिया को रिस्टोर कराऊंगा, तो क्या मोदी जी अप्रूवल देंगे? बोलो, क्या मोदी जी अप्रूवल देंगे? Definitely not, Modi ji approval नहीं देंगे उस केस में, राइट नाउ अगर मोदी जी अप्रूवल नहीं दिए तो क्या मुकेश भाई अंबानी ऑयल रिग को इंस्टॉल कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। अगर मुकेश भाई अंबानी ऑयल रिग को इंस्टॉल ही नहीं कर पाया तो इसका मतलब क्या मुकेश भाई अंबानी ऑयल रिग से इकोनॉमिक बेनिफिट्स ले पाएगा? नहीं। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो मुकेश भाई अंबानी ने ये ऑब्लिगेशन लिया कि मैं रीस्टोर करा दूंगा, that enables the entire asset to generate the economic benefits. बोलो हाँ या ना? सो बेसिकली क्या हो रहा है कि आपने यहां पे एक ऑयल रिग परचेज किया, let suppose at rupees one crores या ट्वेंटी फाइव क्रॉर्स।
आपने परचेज किया यहाँ पे। नाउ असेट का लाइफ है लेट सपोज टेन इयर्स, असेट का लाइफ है लेट सपोज टेन इयर्स। नाउ अब मुकेश भाई अंबानी क्या बोल रहे हैं, टेन इयर्स के बाद मैं इस जगह को रीस्टोर करा दूंगा। अब रीस्टोर कराएगा तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ खर्चा लगेगा इसका। तो लेट सपोज मुकेश भाई अंबानी यहाँ पे खड़े होके, यहाँ पे खड़े होके ये प्रेडिक्ट कर रहा है, ये प्रोजेक्ट कर रहा है कि मेरा यहाँ पे खर्चा जो लगेगा ना वो लगेगा अराउंड ट्वेंटी क्रॉर्स। रीस्टोर कराने का खर्चा लगेगा मेरे को ट्वेंटी क्रॉर्स, लेकिन ये खर्चा तो यहां पे लगेगा। अब इस खर्चा से दो क्वेश्चन आता है, क्या ये अमाउंट कैपिटलाइज होगा टू कॉस्ट? पहला क्वेश्चन, क्या ये कैपिटलाइज होगा बताओ, क्या ये खर्चा कैपिटलाइज होगा कॉस्ट पे? The answer is, the answer is, चलो आप लोग ट्राई करो, पहले बताओ क्या ये खर्चा कैपिटलाइज होगा? The answer is yes, capitalise होगा। अब क्वेश्चन आता है क्यों, क्यों कैपिटलाइज होगा, क्यों? क्योंकि ये जो खर्चा लग रहा है ना ये इनेबल करता है एंटायर असेट को इकोनॉमिक बेनिफिट जनरेट करने में, क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो इससे बेनिफिट्स भी नहीं होगा, तो इसका भी कोई वैल्यू नहीं है। तो ये इकोनॉमिक बेनिफिट्स जनरेट करने में मदद करता है। So this acts as an enabler assets, this acts as an enabler asset. इसका आप इंडिविजुअली तो कोई इसका वैल्यू नहीं है, लेकिन अगर हम ये नहीं इनकर करेंगे तो ये मेन एसेट भी इकोनॉमिक बेनिफिट जनरेट नहीं कर पाएगा। तो ये जनरेट करने में हेल्प करता है, इसलिए इसको हम लोग कैपिटलाइज करेंगे। अब क्वेश्चन आता है कि कैपिटलाइज अगर हमें करना है तो डेफिनेटली यहीं पे करना पड़ेगा, तो हम लोग बट इनकर तो यहां पे हो रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसका यहां पे हम लोग निकालेंगे प्रेजेंट वैल्यू और ये प्रेजेंट वैल्यू पे कैपिटलाइज करेंगे इसको हम लोग, इसको हम लोग प्रेजेंट वैल्यू पे कैपिटलाइज करते हैं, राइट। तो ये होता है इसका कॉन्सेप्ट। नाउ अब जब प्रेजेंट वैल्यू पे हमने कैपिटलाइज कर दिया तो एक बात आज से हमेशा ध्यान में रखना, ये बात अभी से और हमेशा हमेशा ध्यान में रखना, जहां जहां प्रेजेंट वैल्यू का कॉन्सेप्ट आएगा, सुनना मेरी बात को ध्यान से, जहां जहां प्रेजेंट वैल्यू का कॉन्सेप्ट आएगा वहां वहां सब्सिक्वेंटली अनवाइंडिंग आएगा। अगर आपका प्रेजेंट वैल्यू लायबिलिटी है तो अनवाइंडिंग में फाइनेंस कॉस्ट आएगा। अगर आपका प्रेजेंट वैल्यू आपका असेट है, अगर आपका प्रेजेंट वैल्यू कोई असेट है तो अनवाइंडिंग में फाइनेंस इनकम आएगा, लेकिन फाइनेंस आएगा जरूर, अनवाइंडिंग आएगा जरूर। इसीलिए अगर आप मेरे एफआर कैप्सूल का सेकेंड पेज अगर टर्न करके देखोगे, अगर किसी के पास एफआर कैप्सूल है, अगर एफआर कैप्सूल है तो क्या लिखा है, unwinding your present value to reach future value. देखो तो लिखा हुआ है क्या एफआर कैप्सूल के सेकंड पेज पे ये वाला point? Come on tell me, जिसके पास कैप्सूल है बताओ मुझे।
सो आप अभी प्रेजेंट वैल्यू पे हो, आपको अपने आप को अनवाइंड करना है और फ्यूचर वैल्यू पे रीच करना है। आपका फ्यूचर वैल्यू क्या है? बिकमिंग अ charteredaccountant. बताओ, is that clear everyone? Come on बताओ, सब पहुंचोगे अपने फ्यूचर वैल्यू पे? बोलो यार, अभी तो एनर्जी एकदम हाई होना चाहिए, right? So you have to unwind your present value, you are at present value. आपका एक्चुअल डेस्टिनेशन तो सीए है, आपको प्रेजेंट वैल्यू पे अभी हो आप, आपको अपने आप को अनवाइंड करना है, अनवाइंड करना है और पहुंचना है आपके actual destination, that is charteredaccountant CA। Now so यहां पे भी वही होता है, आप प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे, फिर इसको अनवाइंड करोगे, अनवाइंड करोगे, अनवाइंड करोगे और यहां पे आप फिर पे ऑफ कर दोगे, यहां पे आप फिर पे ऑफ कर दोगे, यहां पे आप फिर पे ऑफ कर दोगे। तो इसको मैं एक एग्जांपल्स के थ्रू समझाता हूं, एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं, तो I believe आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, मैं एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं आपको एक। जैसा मैंने आपको बोला था, मैं एग्जांपल्स ऑलरेडी ड्राफ्ट करके लाऊंगा आपके लिए, बस यहां पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। क्लास में हम लोग कोई भी, अ, फालतू का टाइम वेस्ट नहीं करने वाले हैं, हम लोग क्लास में एक-एक मिनट को वैल्यू करेंगे। क्लास में इवन मैं अपना क्वेश्चन को ड्राफ्ट करने में भी टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, क्वेश्चन मैं ऑलरेडी ड्राफ्ट करके लाया हूं आपके लिए। प्रोविजन फॉर डीकमीशनिंग का ये एग्जाम्पल है। चलो क्या बोल रहा है, ऑन फर्स्ट अप्रैल 2004, इसको मैं नेक्स्ट पेज में लेके चलता हूं, बेटर रहेगा। On first April 2004 A limited purchase an oil rig for 10 lakhs. ठीक है, तो यहां पे परचेस किया कितना में, आपका परचेस किया कितना में, 10 लैक्स में। Okay, incurred installation cost of 2 lakhs, तो कैपिटलाइज। नाउ फिर क्या बोल रहा है, A limited estimates, A limited estimates decommissioning and restoration cost of rupees 6 lakh of, okay, तो बोल रहा है यहां पे, यहां पे आपको, अ, रीस्टोरेशन कॉस्ट लगेगा at 6 lakh. Life of oil rig 3 years है। सर आपने 3 इयर्स क्यों लिया है? क्योंकि मैं चाहता हूं कि मैं आपको पूरे तीनों साल का अकाउंटिंग दिखा सकूं। अगर मैं 10 साल का लेता ना तो फिजूल का मुझे 10 साल का दिखाना पड़ता और पूरा दिखाना एक लाइन पे पॉसिबल नहीं हो पाता, तो इसलिए मैंने लाइफ कम लिया है for easy understanding of yours. Okay, life 3 years है आपका, रिस्टोरेशन कॉस्ट है 6 लाख आपका।
A limited estimates decommissioning and restoration cost of 6 lakh, life आपका 3 इयर्स है, रेट ऑफ इंटरेस्ट 10% है। तो मुझे बताओ इस, इस कॉस्ट को क्या हम लोग कैपिटलाइज करेंगे? जी हाँ, एट इट्स प्रेजेंट वैल्यू। तो बताओ इसका प्रेजेंट वैल्यू कितना होगा? What is the present value at the rate of 10%? Come on tell me what is the amount. आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालने आता है क्या? आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालने आता है? अगर नहीं तो मैं आपके, अ, पोर्टल में ना एक वीडियो अपलोड कर दूंगा how to calculate present value different different scenarios में। ओके, तो आप उस सिनेरियोज को देखना और अपना प्रेजेंट वैल्यू निकालना सीख जाना। 450788, तो 1.1 divided divided 1 2 3 multiplied by 6 lakh, ये हो गया 450788। Very good, very good, 450788। तो ये हो गया आपका प्रेजेंट वैल्यू। ना तो आपका कॉस्ट कितना हो गया बताओ मुझे। What is the cost of oil rig? So the cost of oil rig will be 10 lakhs plus 2 lakhs plus 450788 is equals to how much? 1650788. अब इसका जर्नल एंट्री क्या हो जाएगा यहाँ पे? What is journal entry which will pass? So entry हो जाएगा असेट, या असेट छोड़ो, ऑयल रिग लिखो, oil rig account debit to, uh, bank, asset ही लिखता हूं, to bank to, uh, provision for decommissioning, removal and restoration costs. ये DRRC का मतलब I believe आपको क्लियर होगा यहाँ पे, decommissioning, removal and restoration cost, इसको हम लोग प्यार से बोलते हैं DRRC, provision for DRRC। कितना अमाउंट होगा? 1650788। बैंक में कितना आया? 12 लाख। ये कितना आया? 450788। अब पॉइंट आता है कि सब्सिक्वेंटली इसका अकाउंटिंग क्या होगा। तो स्टैंडर्ड बोलता है सब्सिक्वेंटली आप अपने असेट को डेप्रिसिएट करोगे over 3 years. Okay, now DRRC को आप अमोर्टाइज करोगे ओवर 3 इयर्स। अमोर्टाइज करोगे से इसको ऐसे लिखना चाहिए, amortize that is unwind and record finance costs, and record finance costs.
over 3 years and then at year end 3 pay off the provision, and at year end 3 pay off the provision. So ये आपका ट्रीटमेंट होगा। तो कैसे ट्रीटमेंट होगा वो भी देखते हैं, कैसे ट्रीटमेंट होगा। नाउ ईयर एंड 1 है ये, ईयर एंड 2 है ये, ईयर एंड 3 है ये। नाउ अब मुझे बताओ पहला फाइनेंस कॉस्ट कितना होगा और फाइनेंस कॉस्ट कितना होगा और फाइनेंस कॉस्ट कितना होगा। तो आपका था कितना 450788। अब अनवाइंडिंग करोगे सेम रेट से जिससे आपने प्रेजेंट वैल्यू निकाला था, 450788 का 10% होता है आपका 45079, 45079। तो आपका लाइबिलिटी कितना बन गया 450788 प्लस 45079, आपका लाइबिलिटी बन गया 495867, 495867। तो इसका 10% कितना होता है सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट कितना होगा 49587। और थर्ड ईयर कितना हो जाएगा four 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 five zero seven, four five zero seven eight eight into one point one into one point one, into यहाँ पे हो जाएगा आपका 5454 5, और यहाँ पे हो जाएगा आपका 6 लाख का लाइबिलिटी, राइट। तो इसका जनरल एंट्री कैसे रिकॉर्ड करोगे बताओ। तो इसका जनरल एंट्री आपका रिकॉर्ड होगा यहाँ पे finance costs account debit to provision for DRRC year end 1, year end 2, year end 3। ये रिकॉर्ड होगा year end 1, year end 2, year end 3 में आपका अमाउंट आएगा यहाँ पे 45079 और आपका प्रोविजन फॉर डीआरआरसी कितना बन जाएगा, आपका प्रोविजन फॉर डीआरआरसी बन जाएगा 450788 प्लस 45079, that is equal to 495867। यहाँ पे आपका फाइनेंस कॉस्ट बना 49587 और आपका टोटल लाइबिलिटी कितना बन गया 545454, 545454 और यहाँ पे कितना बन गया 54545 हो गया ये वाला, सॉरी ये हो गया 54545, ये हो गया आपका 6 लाख लाइबिलिटी। और यहाँ पे फिर आप क्या करोगे, लाइब प्रोविजन फॉर डीआरआरसी, account debit to bank. अब एक बात बताओ, क्या जरूरी है ये जो सिक्स लैक्स था, ये क्या जरूरी है हम लोग थर्ड ईयर के एंड में हमें सिक्स लाख ही पे करना पड़ेगा एग्जैक्ट? ऐसा भी हो सकता है फाइव पॉइंट फाइव लाख पे करना पड़ जाए, ऐसा भी हो सकता है सिक्स पॉइंट टू लाख पे करना पड़ जाए या सिक्स पॉइंट एट लाख पे करना पड़ जाए। ये क्योंकि ये सिक्स लाख तो एस्टिमेट था ना, हमने कोई कॉन्ट्रैक्ट तो किसी से साइन किया नहीं है, ये तो एक एस्टिमेट था, ये तो एक अनुमान था। बोलो हाँ या ना? एंड एस्टिमेट का नेचर क्या होता है, वो तो चेंज हो सकता है। तो ये आपका हो सकता है यहाँ पे सिक्स लाख के बदले हो सकता है आपको सिक्स लाख ही पे करना पड़े, तो six lakh account debit to bank six lakh, या फिर हो सकता है कि आपको, या फिर और पे ऑफ आपको करना पड़ जाए सिक्स पॉइंट टू लाख, तो एंट्री क्या बनेगा, provision for D R R C account debit. कितना का प्रोविजन था? प्रोविजन आपका सिक्स लाख का था, लेकिन आपने पे ऑफ कितना किया, six lakh twenty thousand. So difference कहां गया, एक्सपेंस में जाएगा, P and L account debit में जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड आपका जाएगा एक्सपेंस यहां पे। क्लियर? या फिर आपको हो सकता है कि आपको पे ऑफ करना पड़े, या फिर हो सकता है आपको पे ऑफ करना पड़े फाइव पॉइंट सेवन लैक्स। तो इस केस में क्या होगा, आपका प्रोविजन कितना था, प्रोविजन फॉर डीआरआरसी तो था, अ, फाइव सिक्स लाख का, लेकिन आपने पे ऑफ किया five lakh seventy thousand. So difference कहां जाएगा, पी एंड एल में जाएगा थर्टी थाउजेंड। बोलो, is that clear everyone? Is the treatment of, uh, decommissioning and restoration cost clear to everyone? बता, बोल दो गाइस, समझ में आया आपको? एनीवन जिसको कोई क्वेरीज है यहां तक? एनीवन जिसको कोई क्वेरीज है यहां तक? नहीं है? चलो बढ़िया। अब आपको मैं दे रहा हूं कुछ होमवर्क आज के क्लास का, तो डेफिनेटली आपको रिवाइज तो सब कुछ करना है, वन टू और फोर आपको ट्राई करना है बस, वन टू फोर और फाइव। चलो ठीक है, वन में आ जाओ। तो यहाँ पे मैं आपको दे रहा हूँ होमवर्क।
तो आपका होमवर्क क्या होगा आज के क्लास का? सो, ज़्यादा नहीं दे रहा हूँ, डेफिनेटली बस इतना बोल रहा हूँ कि रिवाइज करना लेक्चर नंबर वन ऑफ पीपीई, सब कुछ देखना, प्लस आप क्वेश्चंस सॉल्व करना वन टू थ्री, नहीं एक मिनट, वन टू थ्री नहीं करना है आपको, वन टू तो करना है, थ्री नहीं करना है, फोर कर लेना और फाइव कर लेना, हाँ फोर करना और फाइव करना। तो ये आपको होमवर्क में सॉल्व करना है। बोलो क्लियर यहाँ तक? मैं ये नोट्स आप लोगों को ड्राइव बना के अपलोड करके आज ही दे दूंगा और लेक्चर्स भी अपलोड कर दूंगा यूट्यूब पे। तो ये लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू आपके यूट्यूब पे अपलोड होंगे, तो आपसे आप देख सकते हो। और हाँ, अगर आप लेक्चर यूट्यूब पे देख रहे हो और आपने अभी तक इनरोल नहीं किया है तो इनरोल कीजिए एंड एफआर का नवंबर ट्वेंटी फोर में क्लास को कीजिए एंड।